सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग का रहने वाला है लेक्चर नंबर 15 ऑफ GK PYQ series part number 2। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, what is the average height of inner Himalayas. तो कल हम लोगों ने लेंथ देखी थी, अपने ग्रेट हिमालयन जो रेंज थी उसकी लेंथ देखी थी। कितनी देखी थी? 2500 किलोमीटर्स हम लोगों ने लेंथ देखी थी जो हमारी हिमालयन रेंज थी उसकी। इसको याद कैसे रखेंगे? याद करने का ये भी आप एक तरीका रख सकते हैं, बिकॉज कि हमारी जो गंगा नदी है, गंगा रिवर है, उसकी जो लेंथ है वो twenty five, 25 किलोमीटर्स है। और अगर हम गंगा देखें तो हिमालय से ही निकलती है, गौमुख ग्लेशियर से। वो पूरा हम लोगों ने गंगा रिवर सिस्टम पढ़ रखा है, बस थोड़ा सा क्या है कि वो नीचे की तरफ चली गई, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। बाकी रफली अगर हम देखें तो सेम है। अब यहाँ पे एवरेज हाइट की बात कही गई है, and that too inner Himalaya. When I say inner Himalaya that mean greater Himalaya. कल सारा कुछ मैंने आपको बताया था, उससे पहले भी हम लोग देख चुके हैं। जल्दी से रिवाइज करते हैं अगेन कि हमारा सबसे पहले ट्रांस हिमालय जो हिमालय के फॉर्मेशन से पहले बन गया था, उसमें आपके तीन रेंजेस है, काराकोरम, लद्दाख, जंस्कार। उसके बाद हमें देखने को मिलेगा ग्रेट हिमालय, जिसको कि हम इनर हिमालय या फिर हिमाद्री के नाम से भी जानते हैं, इनर हिमालय या फिर हिमाद्री। इसके बाद आता है लेसर हिमालयाज, जिसको कि हम मिडिल हिमालय या फिर हिमाचल के नाम से भी जानते हैं। इसको हम डिफरेंट रीजन में डिफरेंट नाम से जानते हैं। जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल, हिमाचल में धौलाधर, उत्तराखंड में नागतिब्बा, महाभारत हिंदी, महाभारत रेंज हिंदी, नेपाल। उसके बाद आते हैं हमारे शिवालिक, ठीक है, जो कि हमारे सबसे आउटर हिमालय, इनको बोल सकते हैं आउटर हिमालय। और इनके बीच में क्या है हमारी, इनके बीच में हमारी लॉन्गिट्यूडनल वैलीज, जिनको हम बोलते हैं दून। सबसे बड़ा दून है देहरादून, और ये जाके ईस्टर्न साइड में हो जाते हैं ख़त्म, इनकी जगह ले लेते हैं दुआर्स। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया इनर हिमालय के पर्सपेक्टिव से, तो आंसर 6000 मीटर है। और अगर हम लेसर हिमालयाज या फिर शिवालिक के पर्सपेक्टिव से देखें तो 3700 से लेके 4500 किलोमीटर्स रफली, सॉरी 4500 मीटर्स not kilometres, 4500 metres ये लेसर हिमालय की एवरेज हाइट है। याद कैसे रख सकते हैं इसको? रफली 4000 याद रखिए, ठीक है। 6000 आप इनर हिमालय का, बिकॉज ये रेंज याद रखना उतना मतलब उतना आसान नहीं रह पाता। मेरा लिखना तो आसान है बट ठीक है, मेरे लिए क्योंकि मैं रिपीटेडली उसको करवा चुका हूँ तो मेरे लिए तो आसान है उसको याद रखना, लेकिन आपके लिए याद नहीं है, मतलब आसान, ठीक है। बट हमें क्वेश्चन सही करना है वहाँ पे, तो हम इस तरह से याद रख सकते हैं कि भाई इनर हिमालय ग्रेटर हिमालय का 6000 रेंज है, सिक्स सिक्स थाउजेंड मीटर उसका हाइट है। लेसर हिमालय की अगर बात करें तो रफली 4000 मीटर है। वहीं अगर हम शिवालिक की बात करें, ठीक है, शिवालिक की बात करें तो यहाँ पर रफली 1000 मीटर आपको लेके चलना है। अगर इनकी आपसे विड्थ भी पूछ ले, इनकी विड्थ कितनी है, तो विड्थ इसकी है रफली 50 किलोमीटर्स। और अगर हम यहाँ पे देखें शिवालिक की, तो ये 10 से लेके 50 तक, यानी कि काफ़ी ज़्यादा वैरी करती है। तो इसी वजह से, क्योंकि वैरी बहुत ज़्यादा करती है, इससे विड्थ बहुत ज़्यादा नहीं पूछते आपसे एग्जाम में, हाइट पूछता है।
क्लियर है? बाकी और हमने क्या पढ़ा था कि ग्रेटर हिमालय में हमारे अगर हम बात करें सबसे हाईएस्ट पीक्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि ग्रेटर हिमालय जिसकी की हाइट 8848 मीटर है, वो कहाँ पे है? वो आपकी ग्रेट हिमालय में लोकेटेड है। अगर हम बात करें इंडिया की जो हाईएस्ट पीक है कंचनजंगा, जो कि सिक्किम में लोकेटेड है आपका, उसकी भी हाईएस्ट पीक आपकी, मतलब वो जो पीक है आपकी ग्रेट हिमालय में है। यहाँ पे इसकी वेस्टर्न मोस्ट पीक है नंगा पर्वत और सबसे ईस्टर्न मोस्ट पीक है आपकी नामचा बरवा। यही नामचा बरवा से हमारी जो ब्रह्मपुत्र है वो यू टर्न मार के इंडिया में एंटर करती है। और यहाँ पे आपको एक कभी कभी टर्म पूछ लेते हैं, दैट इज सिंटैक्सियल बेंडिंग देखने को मिलती है। क्या देखने को मिलती है? सिंटैक्सियल बेंडिंग। इसी सिंटैक्सियल बेंडिंग की वजह से जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है वो यू टर्न मार के इंडिया में एंटर करती है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Article 350 A of the Indian constitution is related with, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 350 का किससे संबंधित है? ऑप्शंस आपके सामने, special officer for linguistic minorities, facilities for instruction in mother tongue at primary stage, direction for development of the Hindi language, language to be used in the Supreme Court and High Courts of India. Special officer for linguistic minorities, ये कौन होता है? ये स्पेशल ऑफिसर होता है लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ के लिए। लिंग्विस्टिक का मतलब होता है लैंग्वेज के बेसिस पे, भाषा के आधार पे। इससे सबसे पहले तो हमें ये याद आना चाहिए कि which was the first state to be formed on the linguistic basis. जल्दी से आप कमेंट में बताएंगे। लिंग्विस्टिक बेसिस पे स्टेट्स को बनाने के लिए तीन कमीशन बैठे थे, वो हम लोग देख चुके हैं। एक धार कमीशन बैठा था 1948 में, जेवीपी भी बैठा था 1948 में। दोनों के रिकमेंडेशन सेम थे कि लिंग्विस्टिक बेसिस पे, भाषा के आधार पे स्टेट्स को मत बनाओ, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के बेसिस पे बनाओ। बट आपको पता है कि फर्स्ट स्टेट हमारा बनता है 1953 में, and that was Andhra Pradesh in 1953। उसी ईयर 1953 में हमारा एक और कमीशन बैठता है, and that is known as Fazal Ali commission 1953 में। ये बोलता है हाँ भाषा के आधार पर बनने चाहिए, but it rejected the theory. ठीक है, ये कई बार मैं लिखवा चुका हूँ, बता चुका हूँ आपको। It rejected one language one state की थ्योरी को इसने रिजेक्ट कर दिया। इन्हीं लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ को इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक स्पेशल ऑफिसर रखा गया है, जो कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है अंडर आर्टिकल 350 ए नहीं, अंडर आर्टिकल 350 बी। ना यहाँ पे बी है, बी दैट मीन्स कि इसको अमेंडमेंट से ऐड किया गया हुआ। बी है इस वजह से अमेंडमेंट नहीं, मतलब मेन कहने का मुद्दा ये है कि जहाँ पे भी आप ए बी सी डी इस तरह से चीज़ें देखते हो, दैट मीन्स कि वो अमेंडमेंट से ऐड करी गई हैं। ठीक, अब इसको किस अमेंडमेंट से ऐड किया गया है? तो सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से इसको ऐड किया गया है। अगेन वही कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जिसने कि सेवेंथ पार्ट को रिपील किया, जिसने मल्टीपल गवर्नर को की फैसिलिटी दी, जिसने मल्टीपल स्टेट्स का कॉमन हाई कोर्ट सेटअप करने की पावर दी पार्लियामेंट को, अंडर सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इन सारी चीज़ों को ऐड किया गया था 1950 सिक्स में हुआ था ये, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है। अब मुझसे, मुझे ये भी याद आता है, पता है, स्पेशल ऑफिसर की पहले जो आप आज को सुनते हो ना, national commission for SC, national commission for ST, ये पहले special officer for S Cs and S T हुआ करता था। फिर सिक्सटी फिफ्थ अमेंडमेंट हुआ, उसने ऑफिसर से कमीशन बनाया, और फिर एट्टी नाइन्थ अमेंडमेंट हुआ, एट्टी नाइन्थ अमेंडमेंट हुआ जिसने कि इन दोनों को बाइफरकेट किया। दोनों एक साथ थे एस सी एस टी का, फिर एस टी को अलग कर दिया एट्टी नाइन से, तो ये तो बोल सकते हैं कि एट्टी नाइन से दोनों अलग हो गए, या फिर ये बोला जा सकता है कि एट्टी नाइन से national commission for S T create हो गया। आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल है आपका, अगर हम बात करें नेशनल, ये एस सी का है थ्री थर्टी एट, इसका है एस टी का थ्री थर्टी एट ए, क्यों? क्योंकि अमेंडमेंट से इसको क्रिएट किया गया। और थ्री थर्टी एट बी में कौन सा है, जल्दी से रिकॉल करिए जरा। आंसर यहाँ बी होगा, facilities for instruction in mother tongue at primary stage. Primary stage में मदर टंग में बच्चों को इंस्ट्रक्शन दिए जाएँ, इसकी फैसिलिटी हमें बनानी है। अब इससे मुझे एक और आर्टिकल याद आता है, कल्चरल एंड लिंग्विस्ट, जो हमारा कल्चरल एजुकेशनल राइट्स था, ठीक है, सांस्कृतिक एवं शिक्षा का अधिकार, कौन से आर्टिकल में? ट्वेंटी नाइन और थर्टी में। उसमें जो थर्टी है ना, वो बोलता है कि जो माइनॉरिटीज़ हैं वो स्टैब्लिश कर सकते हैं कोई इंस्टीट्यूशन और अपनी तरह से इसको गवर्न कर सकते हैं, इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश कर सकते हैं और उसको अपनी तरह से गवर्न कर सकते हैं। प्लस ये भी है कि वो ये इनको पावर देता है कि ये अपने बच्चों को अपने, अपने भाषा में एजुकेट कर सकते हैं। और इनको हम बोलते हैं कि ये राइट किसको मिले हुए हैं? माइनॉरिटीज़ को। लेकिन ट्वेंटी नाइन वाला जो राइट है एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन, हर किसी को मिला हुआ है, not specially to minorities only. Direction for development of, of the Hindi language, not important. Language to be used in Supreme Court and High Court of India, ये बात करता है आपका, ये हो गया थ्री थ्री फिफ्टी बी, ये बात करता है आपका three forty eight one sub clause A. ये बात करता है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स होंगी that should be in English language only, सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही होनी चाहिए। बट रिकॉल करिए, एक आर्टिकल रिकॉल करिए पार्लियामेंट का जो मैंने बताया था, आर्टिकल नंबर वन ट्वेंटी, ये क्या बात कर रहा था कि जो पार्लियामेंट में जो लैंग्वेज यूज़ की जाएगी शुड बी ईदर हिंदी एंड मतलब और इन इंग्लिश और इन इंग्लिश और इन इंग्लिश। और कितने साल के बाद इस और इन इंग्लिश वर्ड को हटा देना था कॉन्स्टिट्यूशन से, रिकॉल करिए, पंद्रह साल के बाद इसको हटा देना था, बट अभी तक हटा नहीं है। थ्री थर्टी एट बी ये बात करता है national commission for backward classes, amendment number constitutional amendment one zero two ने इसको कॉन्स्टिट्यूशनल एक बॉडी बनाया, संवैधानिक संस्था बनाया। बैकवर्ड क्लासेस से मुझे याद आता है मंडल कमीशन, जो कि सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन था। मंडल कमीशन से मुझे याद आता है मंडल केस, दैट जिसको जो कि आपका इंदिरा साहनी केस। आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। What is the percentage of C O two in the air exhaled by human lungs?
सांस मैंने क्या छोड़ी ना, अब तुम्हें पता है कि जो मैंने सांस छोड़ी इसमें कितना कार्बन डाइऑक्साइड था? नहीं पता था ना, आज पता चल जाएगा। 3.2, 5.9, 2.3, 4.4। अब हम लोगों को क्या लगता है, हम इनहेल करते हैं, करिए जरा इनहेल मेरे साथ, और एक्सहेल किया आपने, तो हमें लगता है कि हमने जब इनहेल किया तो सिर्फ ऑक्सीजन ली और एक्सहेल किया तो सिर्फ सी ओ टू निकली। ऐसा बिल्कुल गलत है। This is a myth and your whole life was a lie. कैसे? इनहेल जब हम करते हैं, सबसे पहले ये है, देखिए ये हमारा पूरा ह्यूमन रिस्पिरेटरी सिस्टम है। जिस तरह खाना खाते हैं, ठीक है, जैसे कि खाना खाते हैं मुंह में रखा पूरा हम लोगों ने डाइजेस्टिव सिस्टम देखा था, उसी तरह से जब हम एयर लेते हैं नोज़ के थ्रू, ठीक है, या फिर मान लेते हैं मुंह के थ्रू भी ले लिया, तो एक कॉमन आपका पॉइंट होता है लैरिंग्स, ठीक है। यहाँ पे आपका लैरिंग्स, पहले फैरिंग्स देन लैरिंग्स। लैरिंग्स की अगर हम बात करें तो इसको हम जानते हैं साउंड बॉक्स के नाम से, ठीक है, इसके ऊपर है फैरिंग्स, साउंड बॉक्स, ठीक है। यहाँ से पास होगा, फिर ट्रैकिया में आएगा आपका क्या, एयर आएगी ट्रैकिया में, इसको विंड पाइप भी बोलते हैं। यहाँ पे आप रिंग्स देख पा रहे होंगे, ऐसे करके लाइंस लाइंस देख पा रहे होंगे। These lines lines are called as rings of cartilage. Rings of cartilage, what are these rings of cartilage? ये कार्टिलेज की बनी होती हैं। What is this cartilage? Cartilage is a connective tissue. What is tissue? Tissue are the group of cells which perform certain functions, जो कुछ एक फंक्शन परफॉर्म करती हैं, इनको ऊतक बोलते हैं हिंदी में। तो ये किसको कनेक्ट करती हैं? ये यूजुअली कनेक्ट करती हैं जैसे कि बोन्स के बीच में होती हैं, फैसिलिटेट करती हैं, बोन में थोड़ा सा स्मूथनेस लाती हैं। अब ये जो नोज़ है, नोज़ को अपनी टच करिए, कान को टच करिए, ना तो बोन की तरह आपको हार्ड समझ में आएंगे ना बहुत सॉफ्ट समझ में आएंगे, वो होता है कार्टिलेज। वैसा ही कार्टिलेज यहाँ पे ये है। अगर कभी इसका फंक्शन पूछ ले कि रिंग्स ऑफ कार्टिलेज क्यों है, आंसर है इसका ताकि जब हम लें, ठीक है, जैसे सांस लिया तो अगर कार्टिलेज नहीं होगा, बहुत ही वो ऐसा सा होगा मुलायम सा, तो चपक सा जाएगा, ठीक है, कोलैप्स कर जाएगा वो एक तरह से, ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से पास किया। अब इसके बाद, इसके बाद पता है यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे ब्रोंकस, ये बड़े बड़े ब्रोंकस हैं जो फर्दर ये ब्रोंकियो, ब्रोंक्योल्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है। और इन ब्रोंक्योल्स में लगे हुए हैं गुब्बारे टाइप स्ट्रक्चर, इनको बोलते हैं एल्वियोलाई। एल्वियोलाई यहीं पे होता है आपका exchange of gases, site of exchange of gases होता है आपका एल्वियोलाई। जैसे site of exchange of gases in plant, ठीक है, गैसियस एक्सचेंज इन प्लांट्स कहाँ होता है? गैसियस एक्सचेंज इन प्लांट्स कहाँ पे होता है? ह्यूमंस में तो एल्वियोलाई आदि साइट ऑफ गैसियस एक्सचेंज। यहाँ पे इनको ब्लड कैपिलरीज बोलते हैं। यहाँ पे बहुत ही झिल्ली टाइप, झिल्ली नुमा स्ट्रक्चर रहता है। ये झिल्ली नुमा स्ट्रक्चर क्या करता है पता है? ये सी ओ टू ओ टू का डिफ्यूजन करता है। Now what is diffusion? Diffusion होता है, डिफ्यूजन होता है movement of gases from higher concentration to lower concentration. Diffusion होता है आपका movement of gases from high concentration to low concentration. किसी भी चीज़ का जो नेचुरल मूवमेंट होता है वो फ्रॉम हाई टू लो होता है। विंड क्यों चलती है? हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलती है, ठीक है। ऑस्मोसिस अगर आपने पढ़ा हो, ऑस्मोसिस में क्या होता है? हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन मूवमेंट होता है, बट वो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जुड़ जाती है।
ठीक है, यानी कि movement of particles from high concentration to low concentration through a semi permeable membrane is called as osmosis. Diffusion क्या है, यहाँ पे कोई परमेबल मेम्ब्रेन नहीं है। आपने अगरबत्ती जलाई किसी कोने में, पूरे घर में, फिर पूरे कमरे में आपकी स्मेल फैल गई, डिफ्यूजन। ठीक है, वैसे यहाँ पे होता है क्या, जैसे कि आपने इनहेल किया तो क्या होता है कि ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन इनके अराउंड बहुत बढ़ जाता है, अंदर कंसंट्रेशन कम रहता है तो हाई से लो अंदर चला जाता है। जब हमारा रेस्पिरेशन होता है ना, पूरा प्रोसेस होता है, तो यहाँ पे सी ओ टू निकलती है, सी ओ टू का अंदर कंसंट्रेशन आई है, बाहर लो है, तो सी ओ टू अंदर से बाहर निकल जाती है। तो इस तरह से पूरा इनहेल एक्सहेल का प्रोसेस होता है। क्वेश्चन अभी रिसेंटली हमने इसी P Y Q series part two में देखा था, जो क्वेश्चन बना था डायफ्रैग्म से। क्वेश्चन ये बना था जब हम इनहेल करते हैं तो डायफ्रैग्म ऊपर नीचे क्या होता है, तभी हम चलिए देखते हैं कि डायफ्रैग्म के साथ क्या होता है। जो हमारे ये लगे हुए हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं रिब केज। अब ये जो हमारे लंग्स है ना, सबसे पहली बात तो एक चीज़ यहाँ पे नोट करो, यहाँ पे आपको एक प्लूरा देखने को मिलेगी। प्लूरा क्या होती है? प्लूरा होती है covering the thin membrane, covering the thin membrane covering lungs. Lungs को जो कवर करके रख रही हैं थिन मेम्ब्रेन, उसको प्लूरा बोलते हैं। ये प्लूर, ये जो पूरे लंग्स है हमारे, इनमें आपको इस तरह से रिंग्स ये मिलते हैं, क्या बोलते हैं, रिब केज बोलते हैं। इसको आप फील भी कर सकते हैं, अपना टच करिए यहाँ पे, आप बिल्कुल रिंग इसको फील कर सकते हैं, रिब केज जो हमारे पूरे इसको प्रोटेक्ट करके रखता है। ये जो नीचे देख पा रहे हैं इसको डायफ्रैग्म बोलते हैं, और ये जो लंग्स तो आप देख ही पा रहे हैं। अब क्या होता है वो ध्यान से समझिए। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इनहेल, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक्सहेल। जब हम इनहेल करते हैं, जब हम इनहेल करते हैं तो हमारे लंग्स होते हैं बड़े, लंग्स हो जाएंगे, फूल जाएंगे। इस, इसमें तो कोई आपको डाउट नहीं होगा कि लंग्स हमारे फूल जाएंगे, और ये पूछेगा भी नहीं आपसे, क्योंकि सबको पता है कि भाई इनहेल करेंगे तो लंग्स में एयर भरेगी तो वो बड़े हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर लंग्स हो जाएंगे आपके थोड़े से छोटे हो जाएंगे रिलेटिवली। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि लंग्स के साथ तो हमने देख लिया, डायफ्राम का क्या होगा, तो अब अगर लंग्स बड़े हो रहे हैं तो डायफ्राम को बेचारे को नीचे थोड़ा सा झुकना पड़ेगा स्पेस देने के लिए लंग्स को। तो जो डायफ्राम है यहाँ पे वो नीचे जाएगा, इसका उल्टा यहाँ पे हो जाएगा एक्सहेल के केस में। और रिब केज की अगर बात करें, रिब केज, आप सांस लो तो आपका रिब केज क्या होता है, ऊपर उठता है, उठता है कि नहीं भी, आप सांस लो ऐसे तो देखिए आपका जो रिब केज है पूरा ऊपर उठेगा। इस पे क्वेश्चन आ चुके हैं। अब बात ये आती है इनहेल में कितना क्या ऑक्सीजन और ये सब होता है, ये थोड़ा सा देखते हैं जो कि क्वेश्चन पूछ रहा है। तो जब हम इनहेल करते हैं ना तो ऑक्सीजन हम इनहेल करते हैं ट्वेंटी वन परसेंट, और जब और हमारी जो सी ओ टू आती है इसमें आती है रफली पॉइंट जीरो फोर परसेंट, बहुत कम मात्रा में आती है बट आती है। एक्सहेल के अगर हम टाइम पे बात करें तो ओ टू आती है सिक्सटीन परसेंट, ओ टू मतलब सॉरी हम्म, मतलब मैं बता तो सही रहा हूँ, लेकिन थोड़ा रिप्रेजेंट करने का तरीका देखिए यहाँ पे। एक्सहेल जब हम करते हैं तो सी ओ टू जाती है 4.4%, लेकिन जब हम एक्सहेल करते हैं तो सी ओ टू से ज़्यादा ओ टू जाती है। ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, इस वजह से इसको नीचे लिखिए कि सी ओ टू 4.4% जाती है, 4.4% जाती है, उससे ज़्यादा तो ओ टू जाती है 16%। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। Which Indian cricketer is also known as little master? किस भारतीय क्रिकेटर को लिटिल मास्टर के नाम से भी जाना जाता है? उमेश यादव, विराट कोहली, सुनील गावस्कर, कपिल देव। तो उमेश यादव तो लिटिल तो नहीं है, काफ़ी तगड़े से है ना। आंसर क्या होगा यहाँ पे? आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, सुनील गावस्कर। इनको लिटिल मास्टर के नाम से जानते हैं। और सुनील गावस्कर जी की ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? तो इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है the sunny days. Sunny days. Playing it my way किसकी है जरा बताइए जल्दी से। प्लेइंग इट माई वे हो गई, ठीक है। और, uh, a century is not enough, a century is not enough, the test of my life, the test of my life, 281 and beyond, ये सब किसकी है? नो स्पिन, ये सब अगर हम बात करें, playing it my way Sachin Tendulkar की है, अलॉन्ग विथ बोरिया मजूमदार, इन्होंने इसको पब्लिश किया था। बोरिया मजूमदार इसमें को ऑथर हैं। The a century is not enough, ये हैं Sourav Ganguly. The test of my life Yuvraj Singh, 281 and beyond V V S Laxman, no spin अगर हम बात करें शेन वॉर्न, ठीक है, शेन वॉर्न। आगे बढ़ते हैं। When was Alluri Sitaram Raju arrested ending a 2 year armed tribal struggle? Alluri Sitaram Raju belong करते थे प्रेजेंट डे जो आंध्र प्रदेश है वहाँ से। ब्रिटिशर्स के खिलाफ इन्होंने मोर्चा खोल रखा था, बट मई 1924 को उनकी गिरफ्तारी करी गई, पेड़ में लटकाया गया और इनको shot, he was shot dead. Option number first, May 1924। इसके अलावा इनसे आप कुछ नहीं पूछेगा, ऐसा कोई आ, मतलब ऐसा रिवोल्ट नहीं है जो कोई नाम हो तो मैं आपको बताऊं कि ये रिवोल्ट इन्होंने लीड किया था, ऐसा कुछ, ठीक है। तो बस आपको इतना याद रखना है, मई 1924 में अल्लूरी सीताराम राजू को 2 साल के बाद हैंग कर दिया गया था, ठीक है, मई 1924। विच इंडियन फेस्टिवल, और ये रीज़न क्या है पूछे जाने का, बिकॉज ट्वेंटी ट्वेंटी, दो हज़ार बाईस में, 2022 में इनकी 125वीं जयंती मनाई गई है, ठीक है, इस वजह से क्वेश्चन पूछा गया था। 6 नंबर है, which Indian festival celebrates the birth anniversary of spiritual leader Padmasambhava, founder of Tibet Tantric Buddhism? कौन सा भारतीय त्यौहार तिब्बत तांत्रिक बौद्ध धर्म के संस्थापक आध्यात्मिक नेता पद्मसंभव की जयंती मनाता है? बकरीद, लोसर, गुरुपूरब या फिर हेमिस?
तिब्बत तांत्रिक बुद्धिज्म, तीन कीवर्ड है, राइट। तिब्बत तांत्रिक बुद्धिज्म यानी कि ये हमारा लद्दाख वद्दाख की बात हो रही है। बकरीद तो नहीं हो सकता है, तो मुस्लिम्स का फेस्टिवल है। गुरुपूरब भी अगर हम बात करें तो पंजाब वगैरह मनाया जाता है, ये भी नहीं होगा। बचते हैं हमारे पास दो, लोसर और हेमिस। लोसर ये आपका न्यू ईयर फेस्टिवल है, ठीक है, ये आपका न्यू ईयर फेस्टिवल है। तो ऑब्वियस सी बात है पद्म संभव के लिए तो नहीं है, ऐसा बर्थ एनिवर्सरी के लिए सेलिब्रेट किया जाता होगा। तो बचता आपका एक ऑप्शन है हेमिस, सिंपल। कहाँ पे? लद्दाख में। यहाँ पे मोनास्ट्री भी है, हेमिस मोनास्ट्री, वहीं पे इसको सेलिब्रेट किया जाता है। और भी मोनास्ट्री हैं, जैसे कि आपकी एक ठीक से मोनास्ट्री है, ठीक है, मोनास्ट्री पे भी क्वेश्चंस आ चुके हैं आपके, ठीक से मोनास्ट्री है। और एक आपकी दिस्कित, दिस्कित मोनास्ट्री है, ठीक है, दिस्कित मोनास्ट्री, और ये हेमिस तो है ही आपकी, ठीक है, ये मोनास्ट्री याद रखिएगा। रूमटेक मोनास्ट्री भी, इस पर क्वेश्चन आ चुका है, रूमटेक मोनास्ट्री कहाँ पे है और कौन सी मोनास्ट्री को गोल्डन टेम्पल के नाम से जाना जाता है, गोल्डन टेम्पल के नाम से किस मोनास्ट्री को जाना जाता है? तो रूमटेक की बात करें सिक्किम, ठीक है, वही सिक्किम जहाँ पे अभी हमने देखा था कंचनजंगा हमारा नेशनल पार्क है और कंचनजंगा हाईएस्ट पीक देखने को मिलती है, और नाथुला और जेलेपला पास आपको सिक्किम में देखने को मिलेंगे। सिक्किम हमारा पॉपुलेशन वाइज सबसे छोटा स्टेट है अगर बात करें। भूटिया ट्राइब यहाँ पे हमको देखने को मिलती है, ठीक है। और गोल्डन टेम्पल की अगर बात करें तो ये साउथ इंडिया में है, दैट इज़ इन कर्नाटका। ये है आपका बाइला कुप्पे मोनास्ट्री, बाइला कुप्पे मोनास्ट्री, इसको हम प्यार से नेम ड्रोलिंग भी बुलाते हैं। क्या बुलाते हैं? Namdroling monastery. What is crude crude birth rate in India as per 2011 census? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की अपरिष्कृत जन्म दर क्या है? बर्थ रेट 20%, 21.8, 20.5 या फिर 28%। आंसर है 21.8%। बर्थ रेट की अगर हम बात करें तो रूरल इंडिया और अर्बन इंडिया किसमें ज़्यादा होगा? रूरल इंडिया में है ना, 23.3 है। अर्बन में अगर हम बात करें 17.6 है। बर्थ रेट की बात कर रहा हूँ। और डेथ रेट की अगर बात करें, डेथ रेट यहाँ से आपसे पूछेगा मतलब हज़ार लोगों में कितना है पर थाउजेंड पॉपुलेशन, तो 7.1 यहाँ पर लिख देता हूँ पर थाउजेंड पॉपुलेशन 7.1, ये डेटा याद रखिएगा। अच्छा एक क्वेश्चन, हाँ हाँ, अगर ये पूछ ले कि क्रूड बर्थ रेट हाईएस्ट किस स्टेट में है, हाईएस्ट, तो ये बिहार में है। वही बिहार जहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है। कितनी यहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी जरा कमेंट बताइए। वही बिहार जहाँ की जो लिटरेसी रेट है 61.8% सबसे लोवेस्ट है। सबसे हाईएस्ट कहाँ की है? केरल की है। कितनी है? 94% है। यूटी में के टर्म से बात करें सबसे हाईएस्ट किसकी है? लक्षद्वीप की है।
आईएमआर और एमएमआर के भी डेटा पे भी क्वेश्चंस आ चुके हैं। Now what is IMR, infant mortality rate. इसका मतलब होता है कि पर थाउजेंड जो लाइव बर्थ्स होती हैं उसमें कितने जो चाइल्ड होते हैं उनकी डेथ हो जाती है बर्थ के टाइम पे। That is called as IMR, infant mortality rate. 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो 44 है 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग। एमएमआर की अगर बात करें, एमएमआर है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, यानी कि बर्थ देते टाइम कितनी मदर्स की डेथ हो गई, दैट इज़ 178। ये है 2010 और से लेके 12 तक का डेटा। SSC CGL 2022 में क्वेश्चन पूछा गया, अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट कितनी है, अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट, यानी कि बच्चों का जन्म हुआ 5 साल के अंदर कितने बच्चों की डेथ हो गई, दैट इज़ आपका 55। ये है इन्फेंट यानी कि बर्थ के टाइम पे, ये है आपका 5 साल के अंदर, ये आपका 55 है, याद रखिएगा, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया था। अगर यहाँ पे हम बात करें, एक क्वेश्चन और मैं पूछ-, पूछता हूँ आपसे, and that is highest decadal growth rate किस स्टेट की है, हाईएस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट। और एक क्वेश्चन मेरे दिमाग में और आ रहा है, एंड दैट इज कि पूरे वर्ल्ड में कौन सा कंट्री है जिसके सबसे ज़्यादा बर्थ रेट है, हाईएस्ट बर्थ रेट कंट्री। अगर आपसे पूछ ली, अफ्रीकन कंट्री है, गेस करिए जरा। तो हाईएस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट की अगर हम बात करें, ये है हमारे मेघालय की। डेकेडल ग्रोथ रेट पे जब कोई क्वेश्चन आएगा तो वहाँ पे हम सारी चीज़ें देख लेंगे। अब क्योंकि बर्थ रेट था इस वजह से मुझे याद आया तो मैंने बता दिया। मेघालय से और क्या याद आना चाहिए, मेघालय से याद आना चाहिए गारो खासी जयंती याद आना चाहिए आपको। और यहाँ पे आपका जो स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल होता है, किस तरह से हमने याद किया था कि नंगे बच्चे, ठीक है, जब बरसात आती है तो वो क्या करते हैं, वो जंगल में चले जाते हैं क्या, स्ट्रॉबेरी खाने, ठीक है। तो हमने इस तरह से याद किया था कि गारो, मतलब यहाँ पे गारो ट्राइब हमारी सेलिब्रेट करती है वंगाला, ठीक है, वंगाला फेस्टिवल। हमारा जो खासी है, ठीक है, गारो, खासी और जयंतिया, तीन ट्राइब है। खासी, बच्चों को खांसी हो जाती है जब वो नंगे में नहाते हैं, इस तरह से हमने याद किया था, है ना। तो नोंगक्रेम, नोंगक्रेम फेस्टिवल खासी, और खासी में आपको देखने को मिलेगी मौसिन राम हिल्स। मौसिन राम हिल्स वही जहाँ पे सबसे हाईएस्ट रेनफॉल रिकॉर्ड होती है, खासी हिल्स में। और अगर जयंतिया की बात करें, जयंतिया बहदिन खलाम, बहदिन खलाम, तो यानी खाने निकल जाते हैं, बहदिन खलाम, क्या खाने निकल जाते हैं, स्ट्रॉबेरी। तो स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल भी यहीं पे आपको मनाया जाता है। तो गारो वंगाला, वंगाला को किस वजह से, किस नाम से जानते हैं, फेस्टिवल ऑफ 100 ड्रम्स के नाम से जानते हैं। ये सारी चीज़ें जल्दी जल्दी आपको रिकॉल होनी चाहिए। मेघालय में मेघालय प्लेट्यू है जिसको कि हम करबी अंगलोंग प्लेट्यू के नाम से जानते हैं। हाईएस्ट बर्थ रेट कंट्री है नाइजर, ठीक है, जो कि अफ्रीकन कंट्री है। आंसर ऑप्शन नंबर सेकेंड 21.8% याद रखिएगा। कोशिश यह क्या करिए कि अगर आपके पास नोट्स हैं तो नोट्स है, या फिर मैं तो पी, ये पीपीटी का पूरा पीडीएफ शेयर कर ही देता हूँ कि जब आप ये लेक्चर अटेंड करने आएँ तो उससे पहले 25 क्वेश्चंस में नज़र मार के आएँ एक बार जल्दी जल्दी कि सर ने क्या पढ़ा था। बहुत आसान होगा बिकॉज आपने अभी रिसेंट में पढ़ा है तो ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं। लेकिन यकीन मानिए अगर आप अब से एक हफ्ते बाद, फिर एक महीने बाद अगर आप उन चीज़ों को खोल के देखेंगे आपको लगेगा अरे सारा कुछ नया है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, अच्छा ये भी पढ़ा था। इस वजह से अभी जितना रिपीटेडली तुरंत आप with in twenty four hours revision कर लेंगे उतना ही आपके लिए बेटर रहेगा, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी। Which of the following provisions of the Indian Constitution is not borrowed from the Constitution of Britain? भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान ब्रिटेन के संविधान से उधार नहीं लिया गया है? उधार कहाँ से नहीं लिया गया बताइए? Fundamental rights, legislative procedure, bicameralism या फिर रूल ऑफ लॉ। तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जब हम बना रहे थे, हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, हमारी संविधान सभा जब बना रही थी, तो बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशन से, कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किया। पहली बात तो ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न है कि अनरिटन है, जरा ये बताइए। और उससे पहली बात यह है कि हमने जो मोस्टली चीज़ें हैं वो अपने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से बोरो की हैं, ठीक है। मोस्टली जो चीज़ें हैं वो इसी से बोरोड हैं। ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन अनरिटन है, हमारा रिटन है लाइक यूएसए। अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये होता है कि उसको अमेंड करना बहुत ही आसान है, यानी कि वो वो जो कॉन्स्टिट्यूशन है that is very flexible in nature. Written होता है जैसे हमारे इंडिया का, उसको अमेंड करना बेहद टफ होता है, दैट मीन कि वो रिजिड है। बट हमारा कॉन्स्टिट्यूशन को बोलते हैं, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एक बैलेंस बनाता है रिजिडिटी और फ्लेक्सिबिलिटी के बीच में। कुछ उसके प्रोविजन है जो आसानी से अमेंड हो जाते हैं, लाइक अगर किसी स्टेट को क्रिएट करना है, उसकी बाउंड्री चेंज करनी है, लेजिस्लेटिव काउंसिल क्रिएट करनी है, ये सारे काम, या फिर कोरम में आर्टिकल 100 सब क्लॉज 3 कोरम की बात करता है, उसको अमेंड करना है, ये सारे सिंपल मेजोरिटी से आसानी से हो जाते हैं, दैट इज़ फ्लेक्सिबल है। बट कुछ प्रोविजंस हैं जैसे फंडामेंटल राइट हो गया, डीपीएसपी हो गया, या फिर प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो गया, सेवन्थ शेड्यूल हो गया, सातवीं अनुसूची, उसको अमेंड करने के लिए आर्टिकल 368 का यूज़ करना पड़ता है, and it means that is it. खैर अब back to the topic and that is कि ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या क्या बोरो किया है। ब्रिटिश ब्रिटिशर्स ने हमारे हमारे इंडिया में 200 साल तक राज किया, ठीक है। तो उन्होंने पूरा पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ जो गवर्नमेंट है वो वो बना के गए, पूरा लेजिस्लेटिव प्रोसीजर किस तरह से एक लॉ बनेगा वो बना के गए, ये सारा कुछ काम करके गए कि जो कानून है वो सबसे ऊपर है, रूल ऑफ लॉ ये करके गए। बट फंडामेंटल राइट जो है ना, मौलिक अधिकार, वो तो उन्होंने हमें दिए नहीं। मौलिक अधिकार उन्होंने हमें दिए नहीं दिए, ऐसे याद रखो कि उनके पास थे ही नहीं तो हमें क्या देंगे। ये यूएसए से हमने लिया, यूएसए का जो मैग्ना कार्टा है वहाँ से इसको हमने बोरो किया। यूएसए से और क्या क्या बोरो किया हमने? यूएसए से हमने बोरो किया इम्पीचमेंट, यानी कि राष्ट्रपति का महाभियोग, रिमूवल ऑफ जजेस, रिमूवल ऑफ जजेस यानी कि प्रेसिडेंट का रिमूवल और रिमूवल ऑफ जजेस, इन सबको बोरो किया हमने, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट इनका, ठीक है। अब जजेस किससे रिलेटेड है? जुडिशरी से ना, हाँ, तो हमने इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी भी यहीं से लिया, न्यायपालिका की स्वतंत्रता वो यहीं से लिया, independence of judiciary. Judicial review, judicial review का मतलब क्या होता है? हमारी न्यायपालिका रिव्यू कर सकती है कोई भी लॉ अगर क्रिएट करता है कौन, हमारा लेजिस्लेचर, विधान सब, विधानमंडल, तो वो विधायिका, तो उस पर रिव्यू दे सकता है। ये पता है कौन सा आर्टिकल बोलता है? गेस करो, अगर आपने गेस कर लिया ना, सही बता रहे, रिकॉर्डेड क्लास में एक टॉफी फेंक के मारेंगे तुम्हें अभी में, जल्दी से बताओ, ठीक है। तो bicameralism, rule of law, legislative procedure हमने यूके से लिया है और ये हमने लिया है फंडामेंटल राइट से, और कुछ यूएसए से लिया है। आर्टिकल 14 याद करो, Equality before law and equal protection of laws. तो जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज है which is a positive concept, वो हमने यहीं से लिया है। बहुत कम चांस है पूछा जाने के, बट अगर थोड़ा सा टफ क्वेश्चन बना तो ऐसे पूछेगा equal protection, equal protection of laws. और एक चीज़ और, and that is office of vice president, office of vice president, ठीक है। आर्टिकल नंबर क्या पूछा था मैंने, हाँ आर्टिकल थर्टीन ये बोलता है जुडिशियल रिव्यू के बारे में। आर्टिकल थर्टीन ये बोलता है कि any law made which is in contravention with the fundamental rights shall be declared null and void. That means कि अगर कोई भी कानून बनाया जाता है, be it parliament, be it state legislature, अगर वो फंडामेंटल राइट्स का कॉन्ट्रावेंशन करता है तो उसको नल एंड वाइड डिक्लेयर करने का पावर हमारे जुडिशरी के पास है। और इसमें permanent laws, temporary laws, by laws, ordinance सब आते हैं, बट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल नहीं आता है। बट केशवानंद भारती के नाइनटीन सेवेंटी थ्री थर्टीन जजेस बेंच केस में हमारा क्या बोला था सुप्रीम कोर्ट ने कि अगर आपने जो बेसिक स्ट्रक्चर को हिलाने की कोशिश करी आपको हिला देंगे। बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी मेंशन नहीं है, केशवानंदा भारती केस में आया था और फर्दर इवॉल्विंग है ये। ऑर्डिनेंस क्या कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कर सकता है, हाँ या ना में जल्दी से उत्तर दीजिए। क्या कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कर सकता है ऑर्डिनेंस अंडर आर्टिकल 123 जो प्रेसिडेंट के पास है, राष्ट्रपति के पास, और 213 जो हमारा गवर्नर के पास है? आंसर इज नो। कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट, संविधान में संशोधन ये नहीं कर सकता है। Certain plants have green and tender stems, they are usually short short and may not have. और देखो अभी यहाँ पे मैंने आपको ब्रिटेन के सारे बता दिए, ब्रिटेन के सारे नहीं बताया मैंने, रुको, ब्रिटेन का बाकी है कुछ। ब्रिटेन से हमने और क्या क्या लिया, ब्रिटेन से हमने सिंगल सिटीजनशिप ली है, एकल नागरिकता ली है, सिंगल सिटीजनशिप। यूएसए में डुअल सिटीजनशिप होती है, एक तो यूएसए के सिटीजन हैं लोग और वहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल सैन फ्रांसिस्को में रह रहे हैं तो वहाँ की सिटीजनशिप अलग से है, बट हमारे यहाँ पे सब इंडियन सिटीजन है, इंडियन सिटीजन, ठीक है, डुअल सिटीजनशिप हमारे यहाँ पे नहीं है। और दूसरा, और ये किस किस तरह का फीचर है, फेडरल फीचर है कि यूनिटरी फीचर है? तो याद रखना ये यूनिटरी फीचर है। यूनिटरी फीचर, यूनिटरी फीचर इसलिए है बिकॉज अगर मान लेते हैं कि सभी के पास डुअल होती है कि एक सेंटर की एक स्टेट की, तो वो एक फेडरल फीचर होता, ठीक है। ब्रिटेन से हमने और क्या बोरो किया, प्रेरोगेटिव रिट्स, यानी कि परमाधिकारें रिटें, प्रेरोगेटिव रिट्स, जो आर्टिकल 32 और आर्टिकल 26, 226 के तहत रिट्स मिली हुई है ना, 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट और 226 के तहत हाई कोर्ट को, वो हमने यहाँ से लिया है। जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको जो प्रिविलेजेस मिले हुए हैं, क्या प्रिविलेजेस मिले हुए हैं पार्लियामेंटेरियंस को, कि अगर वो कुछ भी बोल रहे हैं, गाली गलौज कर रहे हैं पार्लियामेंट के लिए, उनके उनको लाइबल नहीं ठहराया जा सकता, कोई डिसीजन लेते हैं उनको लाइबल नहीं ठहराया जा सकता, उसकी सज़ा उनको हाउस के अंदर ही वो जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर बैठा है, पीठासीन अधिकारी, वही देगा, कोर्ट इंटरफेयर नहीं कर सकते। इनको अरेस्ट नहीं किया जा सकता है सिविल केसेस में, no arrest in civil cases जब पार्लियामेंट सेशन में हो और उससे 40 दिन पहले और 40 दिन बाद उनको अरेस्ट नहीं किया सकता सिविल केसेस में, मतलब प्रॉपर्टी का मसला हो गया, डाउरी हो गया, मैरिज हो गया, इस तरह ये आपके सिविल में आते हैं, मर्डर, थेफ्ट, ये सब आपके आते हैं क्रिमिनल में। तो सर्टेन प्लांट्स होते हैं ग्रीन। और हाँ, तो मैं ये बोल रहा था कि ब्रिटेन और यूएसए के हमने देख लिए, बाकी जो आते जाएंगे उनको हम देखते जाएंगे, वो मैं आपको करवाता ही रहता हूँ। जैसे ऑस्ट्रेलिया के आपको याद है, बिकॉज जब भी ऑस्ट्रेलिया आता है तो मैं आपको ऑस्ट्रेलिया लिख के बता देता हूँ कि ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या क्या तीन चीज़ें ली हैं, तो आपको बताने की जरूरत है नहीं। ट से ट्रेड, एस से सिटिंग यानी ज्वाइंट सिटिंग ली है, संयुक्त बैठक, और एल से लिस्ट यानी कॉन्करेंट लिस्ट ली है, तो हम करते रहते हैं, ठीक है। तो certain plants have green and tender stems, they are usually, एक क्वेश्चन में बेचारा कह रहा होगा बार बार आते हैं, छू के चले जाते हैं। They are usually short and may not have been, मतलब मिर्ज़ापुर का डायलॉग याद आ रहा है, गरम करके। What are they called as? कुछ पौधों के तने हरे और कोमल होते हैं, वे आम तौर पर छोटे होते हैं और उनकी अधिक शाखाएं नहीं होती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? हर्ब्स, श्रब्स, ट्रीज या फिर क्रीपर्स? आंसर है हर्ब्स। इनके कोई तने वगैरह ये सब कुछ नहीं होते हैं, ठीक है। They have green and tender stems और इनकी अधिक शाखाएं नहीं होती हैं। इससे मुझे याद आ रहा है कि वो कौन से हमारा प्लांट किंगडम में फाइलम होता है जिसमें कि वेल डिस्टिंग्विश्ड, हमें वेल डिस्टिंग्विश्ड बॉडी पार्ट्स देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। वेल डिस्टिंग्विश्ड पार्ट्स या फिर बॉडी पार्ट्स से अच्छा है पार्ट्स लिख देते हैं, किसमें देखने को नहीं मिलते हैं। तो ये होता है हमारा थैलोफाइटा, इसमें थाली की तरह सारी चीज़ फैली हुई होती हैं। बाकी यहाँ पे हम प्लांट किंगडम नहीं देख रहे हैं क्योंकि हम पहले ही देख चुके हैं सारी चीज़ें, आगे कोई क्वेश्चन आएगा तो देखेंगे, ठीक है। सॉरी सॉरी सॉरी, हर्ब्स लगा दिया गलती से मैंने, श्रब्स होगा इसका, ठीक है। श्रब्स बड़े सिमिलर साउंडिंग से लग रहा है, ठीक है, श्रब्स होगा इसका, हमने हर्ब्स श्रब्स थोड़ा सा, चलिए तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, on learning about the Jallianwala Bagh massacre, because herbs तो किसी भी तरह के हो सकते हैं ना, वो हर्ब्स पे डिपेंड करता है, ठीक है। हर्ब्स हर्ब्स श्रब्स हो सकते हैं, ठीक है, हर्ब्स श्रब्स हो सकते हैं, बट सारे श्रब्स हर्ब्स नहीं हो सकते हैं, राइट। हर्ब्स का मतलब है जो भी आप दवा वगैरह में यूज़ कर रहे हो। On learning about the Jallianwala Bagh massacre, dash express the pain and anger of the country by renouncing the knighthood. Jallianwala Bagh हत्याकांड के बारे में जानने पर डैश ने अपने नाइटहुड का त्याग करके देश के दर्द और गुस्से को व्यक्त किया। नाइटहुड एक उपाधि हुआ करती थी जो ब्रिटिशर्स दिया करते थे, तो ये दी थी इन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर जी को, ऑप्शन नंबर थर्ड, जो इन्होंने वापस कर दी थी। क्यों और कब? तेरह अप्रैल जो नाइनटीन नाइनटीन को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, क्यों हुआ था? क्योंकि इसी दिन था आपका बैसाखी का दिन, इसलिए लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठा हुए थे। प्लस दो लोगों की हमारी अरेस्ट हुई थी, वो दो लोग कौन थे हमारे? सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल। इन दो लोगों की अरेस्ट हुई थी। इन अरेस्ट, इन दो लोगों की अरेस्ट की प्रोटेस्ट में और बैसाखी के दिन को सेलिब्रेट करने के लिए लोग जमा हुए। उसी दिन जनरल डायर ने क्या किया, फायर के निर्देश दे दिए, बहुत लोगों की डेथ हुई। और फिर जनरल डायर को किसने मारा था हमारे? उधम सिंह, उधम सिंह जी ने मारा था। राम मोहम्मद आज़ाद, ये एक नाम रख के गए थे हमारे उधम सिंह जी, वहीं पे जाके ब्रिटेन में इसको मार के आए थे। ये लोग क्यों अरेस्ट हुए थे? ये लोग अरेस्ट हुए थे anarchical and revolutionaries crimes act की वजह से। Anarchical and revolutionaries crimes act, जिसको कि हम प्यार से रॉलेट एक्ट बुलाते हैं, नाइनटीन नाइनटीन में आया था ये, जिसको ब्लैक एक्ट बोला था, जिसके खिलाफ सत्याग्रह किया था गांधी जी ने। कैसे किया था? होम रूल लीग जो बाल गंगाधर तिलक ने बनाई थी, उसका नाम स्वराज्य सभा चेंज करके उसमें यंग जो थे प्रोटेस्टर्स उनको यहाँ पे लिया था होम रूल लीग में। फिर फर्दर इसके प्रोटेस्ट में हमारे गांधी जी ने क्या किया, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च कर दिया 1920 में, 1920 में। और ठीक है, हाँ, 1920 में इन्होंने लॉन्च कर दिया और उसके बाद इन्होंने मर्ज कर दिया खिलाफत के साथ इसको। खिलाफत 1919 में मौलाना अली और शौकत अली अली ब्रदर्स ने इसको स्टार्ट किया था। क्यों स्टार्ट किया था, उसका कोई इंडिया से लेना देना नहीं था, तुर्की से लेना देना था। तुर्की में क्या हुआ था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो नाइनटीन एटीन, 1918 में ख़त्म हुआ था, उसके बाद यहाँ पे जो खलीफा था उसको हटा दिया गया था। उसके प्रोटेस्ट में हर जगह के मुस्लिम प्रोटेस्ट कर रहे थे, इंडिया में खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था, मर्ज कर दिया था। फिर आपको पता है 1922 में गांधी जी इसको वापस ले लेते हैं चौरी चौरा हत्याकांड के जैसे। फिर 1923 में स्वराज्य पार्टी बनती है, एंड that all वो हमने पिछले लेक्चर्स में कर रखा है। Swaraj party C R Das, Motilal Nehru, C R Das president होते हैं, मोतीलाल नेहरू उनके सेक्रेटरी होते हैं। फिर आपके 1924 में गांधी जी जेल से छूट के आते हैं, वो बेलगांव सेशन को प्रिसाइड करते हैं, which is the only session which Gandhi ji presided and so on. तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर होगा। दादा भाई नौरोजी से आप क्या क्या रिकॉल कर सकते हैं, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह सौ छाछठ में, poverty and British rule in India किताब लिखी जिसमें ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी की बात कही। फर्स्ट एक तरह से अनऑफिशियल पॉवर्टी लाइन इन्होंने दी। फर्स्ट इंडियन ब्रिटिश एमपी हैं ये, और कांग्रेस के सेशन को तीन बार प्रिसाइड किया। 1906 में कैलकाटा सेशन को प्रिसाइड किया जहाँ पर रेजोल्यूशन पास हुए थे रिगार्डिंग स्वराज, ठीक है, सॉरी स्वदेशी। स्वराज वाला तो 1905 के सेशन में, 1905 में हुआ था, जिसको गोपाल कृष्ण गोखले जी ने प्रिसाइड किया था, 1905 बनारस में हुआ था वो। यहाँ पे आपका स्वदेशी, आपका बॉयकॉट और नेशनल एजुकेशन, ये तीन रेजोल्यूशंस पास हुए थे। क्लियर। और अगर हम बात करें तो बदरुद्दीन तैयब जी की अगर बात करें तो बदरुद्दीन तैयब जी पहले थे जिन्होंने, पहले मुस्लिम थे जिन्होंने कांग्रेस के सेशन को प्रिसाइड किया था, first Muslim president of Congress, ठीक है, बदरुद्दीन तैयब जी। जॉर्ज यूल पहला अंग्रेज था जिसने कि कांग्रेस के सेशन को प्रिसाइड किया था। पहली विमेन कौन थी? एनी बेसेंट थी। पहली इंडियन फीमेल विमेन कौन थी? सरोजिनी नायडू थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है eleventh, a megabyte M B consist of one zero two five two four dash. One M B में कितने गीगाबाइट, किलोबाइट, टेराबाइट फिर बाइट होते हैं? तो ये आपके एक एम बी में एक हज़ार चौबीस के बी होते हैं। ये हम लोग पहले भी आई थिंक देख चुके हैं कि एक के बी में आपके कितने बाइट होते हैं, तो एक हज़ार चौबीस बाइट होते हैं। और एक बाइट में वैसे आप सिमिलरली एक जी बी में एक हज़ार चौबीस एम बी होंगे एंड सो ऑन। एक बाइट में अगर हम बात करें कितने बिट्स होते हैं, तो बिट हमारी सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है ना, ए आठ बिट्स होते हैं। और अगर हम बात करें एक बाइट में दो निब्बल होते हैं, दो निब्बल्स। तो मैं ये बोल सकता हूँ क्या कि एक निब्बल में कितने बिट्स होते हैं, बताइए। एक निब्बल में कितने बिट्स होंगे? चलिए आपका होमवर्क है, बताइए जल्दी से। ट्वेल्थ नंबर पे आते हैं। Which of the following statement is correct with respect to speculative demand for money. पैसों की सट्टा मांग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? What is speculative demand for money? Hindi में तो बड़े आसानी से समझ में आ जाएगा, बट इसको मैं समझाता हूँ स्पेकुलेटिव डिमांड फॉर मनी है क्या, बिकॉज इसको हम पहली बार देख रहे हैं। जे एम कीनीज, नाम तो सुना होगा। <laughs> ठीक है, जॉन मेनार्ड केनीज, ये काफ़ी बड़े इकोनॉमिस्ट थे। इन्होंने दी थी लिक्विड, लिक्विडिटी प्रेफरेंस थ्योरी, एक लिक्विडिटी प्रेफरेंस थ्योरी। ये लिक्विडिटी प्रेफरेंस थ्योरी बोलती क्या है? लिक्विडिटी की प्रेफरेंस के बारे में बताती है। वही होता है speculative demand for money. Liquidity पहली बार आप टर्म नहीं सुन रही हैं, आपको मैंने बताया लिक्विडिटी का मतलब होता है कैश। निट्टो सीरीज़ में पिछले वाले हम लोगों ने देखा था, लास्ट जो हमारा निट्टो सीरीज़ था उसमें लिक्विडिटी का मतलब है पैसा, कैश। लिक्विडिटी यानी कैश को कितना हम प्रेफरेंस देते हैं वो है आपका speculative demand for money. For example interest rate बहुत हाई हो गए, यानी कि पैसा अगर आप बैंक में डिपॉजिट करेंगे या फिर कहीं इन्वेस्ट करेंगे तो बहुत अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। तो मुझे बताइए क्या मैं पैसा रखना पसंद करूंगा अपने पास? नहीं। उसी को बोलते हैं स्पेकुलेटिव डिमांड फॉर मनी। इसका मतलब होता है tendency to hold money, tendency to hold money. तो अगर इंटरेस्ट रेट होंगे हाई तो speculative demand for money, speculative demand for money will be low, लोग कम होल्ड करना चाहेंगे एंड वाइस वर्सा। इंटरेस्ट रेट अगर लो होंगे तो लोग अपने पास पैसे रखेंगे आराम से कि इंटरेस्ट रेट हाई होने तो तब पैसा डालेंगे। ठीक है, तो ये आपका रिलेटिवली इंटरेस्ट इनलास्टिक है। बट इसमें आपको एक चीज़ याद रखना है एंड that is कि अगर लिक्विडिटी ट्रैप वाली सिचुएशन हो गई ना, what is liquidity trap? Liquidity trap होता है जहाँ पे एक वो इकोनॉमिक कंडीशन होती है जहाँ पे पै, लोग पैसा एकदम होल्ड करते हैं, ना तो इन्वेस्ट करेंगे ना कंजम्पशन करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, बस अपने पास जमा करके रख करके रख रहे हैं। ये केस होता है जब आपके इंटरेस्ट रेट्स, इंटरेस्ट रेट्स जो हैं बहुत लो हो जाते हैं और सेविंग रेट्स हाई हो जाते हैं। ठीक है, सेविंग रेट्स हाई हो जाते हैं। बस इतना याद रखिए, इंटरेस्ट रेट बहुत लो हो गए, अब लोग बहुत भयंकर तरह से होर्डिंग करेंगे कैश की, यानी कि इस केस में ना जो आपकी स्पेकुलेटिव डिमांड है, स्पेकुलेटिव डिमांड है that will become perfectly elastic. ठीक है, ये आपकी परफेक्टली इलास्टिक हो जाएगी। तो ये हो गया आपकी स्पेकुलेटिव डिमांड। इसी तरह से आपका एक प्रिकॉशनरी डिमांड करके भी होता है, वो उसमें क्या होता है प्रिकॉशनरी भी चलो बताता हूँ मैं। प्रिकॉशनरी में होता है कि लोग जब प्रिकॉशन लेते हैं, ठीक है, कंसिडरिंग देयर इनकम एक्सपेंसेस को लेकर जब लोग प्रिकॉशन लेते हैं that is called as precautionary measure. Thirteenth पे आते हैं, which of the following is not a play written by Shakespeare के द्वारा इसमें से कौन सा नाटक नहीं लिखा गया है? Antony and Cleopatra, the comedy of errors, the candle stand या फिर ऑथेलो। आंसर इसका द कैंडल स्टैंड। ठीक है, आप में से किसी ने पढ़ा है शेक्सपियर के? इनमें से तो मैंने कोई नहीं पढ़ा है। एक पढ़ा है एज यू लाइक इट, एज you like it, और एक पढ़ा है इनका much ado about nothing, much ado about nothing. तुमको लग रहा होगा वाओ सर तो काफ़ी <laughs> रॉयल शौक रखते हैं, शेक्सपियर के प्ले पढ़ते हैं। बिल्कुल नहीं, मजबूरी में पढ़ना पड़ा था। ये क्लास टेंथ में और ये क्लास ट्वेल्थ में, मजबूरी में, <laughs> कोई इच्छा से नहीं पढ़ा था, ज़बरदस्ती, कुछ याद नहीं, बस इतना याद है मच अडू अबाउट नथिंग में कोई डॉन जॉन था, कोई डॉन पेड्रो था, इस तरह से लोग थे, बस इतना कुछ याद है अभी। Fourteenth, in M S Excel 365, which of the following shortcut is used to copy the contents and format of the topmost cell of a selected range into the cells below? तो एम एस एक्सेल 365 में निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट का उपयोग चयनित श्रेणी के सबसे ऊपर सेल के सामग्री और प्रारूप को नीचे दिए गए सेल में कॉपी करने के लिए किया जाता है? Alt plus D, control plus D, alt plus C या फिर कंट्रोल प्लस सी। सही आंसर होगा option number second, control plus D. बाकी अगर हम बात करें तो ये यू आर एल सेलेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है, जो भी वेब बेस वेब पेज का ये यू आर एल होता है उसको। और plus C, control plus C की अगर बात करें तो जो हाईलाइटेड टेक्स्ट होता है, हाईलाइटेड टेक्स्ट होता है, और ये आप इंटरनेट एक्सप्लोरर में जो आपकी फेवरेट चीज़ होती है उसको सिलेक्ट करने के लिए ऑल्ट प्लस सी का यूज़ करते हैं। ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखिएगा, ये पूछा जा चुका है पहले, हाईलाइटेड टेक्स्ट के लिए कंट्रोल प्लस सी यूज़ करते हैं। अच्छा, एक चीज़ मुझे याद याद आ रही है कि शेक्सपियर ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं? ठीक है, तो शेक्सपियर ऑफ इंडिया हम बोलते हैं कालिदास जी को। ठीक है, आई थिंक आपको पता होगा कालिदास जी की काफ़ी सारी राइटिंग्स है, जैसे कि हम पहले देख चुके हैं अभिज्ञान शकुंतलम, मालविका अग्निमित्र और मालविका अग्निमित्र से आपको क्या याद आ रहा है? कुछ याद आ रहा है? रिकॉल करिए। मेघदूतम, कुमार संभवम, ये सब इनकी क्या है राइटिंग्स है। मालविका अग्निमित्र से आपको याद आना चाहिए कि मालविका और अग्निमित्र, अग्निमित्र कौन था? अग्निमित्र था आपका पुष्यमित्र शुंग का लड़का, उसके और मालविका के बीच की लव स्टोरी है जो कालिदास जी ने दिखाई थी। ठीक है, तो अग्निमित्र शुंग डायनेस्टी से बिलोंग करता था। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। Which dance is performed by women of Maharashtra के द्वारा कौन सा इसमें सब परफॉर्म किया जाता है? घूमर, बिहू, लावनी या फिर आपका भांगड़ा डांस, कौन सा परफॉर्म किया जाता है? तो इसमें सही आंसर क्या होगा? घूमर आप जानते हैं ये राजस्थान का है। ठीक है, कौन सी ट्राइब परफॉर्म करती है? भील ट्राइब परफॉर्म करती है, जो कि हमारा सबसे लार्जेस्ट ट्राइबल ग्रुप है इंडिया में। ठीक है, लार्जेस्ट ट्राइबल ग्रुप है। बिहू की अगर बात करें ये कहाँ का है? असम का है। ठीक है, बिहू बिहू फेस्टिवल भी होता है। ठीक है, इसमें हम लोगों ने ट्रिक भी देखी थी कि असम के फेस्टिवल्स की क्या ट्रिक हम लोगों ने याद करी थी कि असम की बहू थी एक, ठीक है, उसने अपने भाई को पटक पटक के मारा था क्योंकि उसको अली के अब्बू के साथ मजूली फेस्टिवल देखना जाना था। तो असम से असम हो गया था और बहू से हो गया था बिहू, है ना, बहू से हो गया था बिहू और बाई से हो गया था, बाई को से हो गया था बाइको फेस्टिवल, पटक पटक से हो गया था देहिंग पटकाई फेस्टिवल, देहिंग पटकाई फेस्टिवल। और क्यों पटक पटक के मारा था? बिकॉज अली, तो अली आई लिगांग फेस्टिवल। अब्बू, ठीक है, अब्बू से हो जा हो गया था आपका अम्बुबाची फेस्टिवल, अम्बुबाची मेला। और अम्बुबाची फेस्टिवल को हम कुंभ ऑफ ईस्ट भी बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा, कुंभ ऑफ ईस्ट के नाम से जानते हैं। अली के अब्बू के साथ मजूली फेस्टिवल देखने जाना था, तो जो मजूली फेस्टिवल है वो भी यहीं का था। बिहू में हमने तीन टाइप्स पढ़े थे अगर आपको याद हो, ठीक है, तो यहाँ पर लिख देता हूँ। बिहू में तीन टाइप पढ़े थे, एक तो था बोहाग बिहू जो कि एक न्यू ईयर था, यहाँ का न्यू ईयर फेस्टिवल है। फिर एक हमने पढ़ा था माघ बिहू, ये आपका जनवरी के टाइम पे मनाया जाता है, माघ के महीने में। और एक होता है काटी बिहू, जब फसल कटाई होती है तो ये आपका अक्टूबर के टाइम पे मनाया जाता है। अक्टूबर के टाइम पे कौन सा टाइप ऑफ जो हमारा क्रॉपिंग पैटर्न होता है उसकी कटाई होती है, रबी खरीफ जैद में किसमें किसकी होती है। और बोहाग हम अप्रैल में, मैंने आपको बता चुका हूँ, उगाड़ी, पुथांडू, गुड़ी जो आपका गुड़ी पड़वा, ठीक है, या फिर आपका पोइला बैशाख बंगाल का, ये सारे जो न्यू ईयर है ना, या फिर बिहू असम का, ये सब चैत्र के महीने में यानी अप्रैल के मंथ में अराउंड मनाए जाते हैं। ये लावनी डांस होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड। कहाँ का है? महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र का और कौन कौन से डांस आपको पता होना चाहिए? लावनी के अलावा लेजिम, ठीक है, विराट कोहली भी यहीं पे डांस कर रहा है, ऐसे करके याद रखिए। इसकी बाकी मैं तो ट्रिक आपके लिए लेके आऊँगा ही जल्दी। तमाशा और गोंधाल, ठीक है, ये डांसेज हैं महाराष्ट्र के। भांगड़ा आप जानते हैं कहाँ का है? पंजाब का। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं और मजूली से क्या आना चाहिए? मजूली आपका आइलैंड भी है जो कि लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है पूरे वर्ल्ड में। लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है जो कौन सी आपकी रिवर बनाती है? जो कि आपकी बनाती है यारलंग सांगपो रिवर, ठीक है, यारलंग सांगपो जो कि आपकी बनाती है दिहांग रिवर, नहीं नहीं हाँ दिहांग रिवर, या फिर इसी को हम सियांग बोलते हैं। समझिए कौन सी रिवर है? ब्रह्मपुत्रा, जिसका नाम पहले अरुणाचल में सियांग पड़ता है, फिर जब नीचे आती है तो दिहांग पड़ता है। इसका तिब्बत में नाम यारलुंग सांगपो है। जब असम में आती है तो नाम ब्रह्मपुत्रा पड़ता है, जब ये बांग्लादेश में जाती है तो जमुना पड़ता है, और गंगा जिसका नाम पद्मा पड़ता है उसके साथ मिलकर मेघना बना देती है। और फिर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनता है सुंदरबन डेल्टा, जहाँ पे मैनग्रोव वन पाए जाते हैं। मैनग्रोव से आपको बहुत सारी चीज़ें याद होनी चाहिए कि मैनग्रोव के लिए हमारी गवर्नमेंट ने अभी मिष्टी स्कीम लॉन्च करी, मिष्टी, इनके कंजर्वेशन के लिए, एम से मैनग्रोव, एम से मिष्टी, और मिष्टी एक मतलब बंगाली नेम है, और सुंदरी ट्री के नाम पे सुंदरबन डेल्टा का नाम पड़ा। मैंग्रोव्स में आपके न्यूमेटोफोर्स होते हैं और विविपैरस रूट्स होते हैं ये, ठीक है। चलिए, which article of the Indian Constitution is related with the special provision with respect to the state of Maharashtra and Gujarat? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों से संबंध में विशेष प्रावधान से संबंधित है? तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ छियासी, तीन सौ सतहत्तर या फिर तीन सौ अस्सी। तो यहाँ पर अगर हम सही बात करें तो दैट विल बी सभी को पता होगा, ये हम लोग पहले भी कर चुके हैं। आर्टिकल 371 ये डील करता है स्पेशल प्रोविजन से, स्पेशल प्रोविजन से। जिस तरह हमारा स्पेशल प्रोविजन से डील कर रहा था आर्टिकल 370, बट वो जम्मू कश्मीर का था, उसी तरह हमारा 371।
ये तो हो गया महाराष्ट्र एंड गुजरात, लेकिन इसके बाद हमने क्या पढ़ा था, 371 ए है, 371 बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है, जी है, एच है, आई है, जे है, इस तरह से हमारे हैं। याद कैसे किए थे? एक लड़की से हमने उसका नाम पूछा, उसने बोला कि मेरा नाम है आसमा, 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 और मैं पढ़ती हूँ जीके, ठीक है, इस तरह से। तो ना से एन से नागालैंड, ये सब लिखा हुआ है हम लोगों का। ए से क्या होगा, असम होगा, क्योंकि असम, क्योंकि यहाँ पे और भी ए है, ठीक है। ए वो किस तरह से याद किया था अभी देखेंगे। एम से मणिपुर है, ए से आंध्रा है और तेलंगाना भी, आंध्रा की यूनिवर्सिटी है। एस से सिक्किम है, एम से मिजोरम है, मेघालय यहाँ पे नहीं है बेचारा, ए से अरुणाचल है, जी से गोवा है और के से कर्नाटक है। इस तरह से याद किया था। अब ये पहला वाला ए असम ही कैसे हुआ कि असम पहला स्टेट बना था जिसने कि जीएसटी बिल को रेटिफाई किया था, इसलिए इसको, इसको याद कर लीजिए। आंध्रा और आंध्रा की यूनिवर्सिटी दोनों एक साथ हैं यहाँ पे, और बाकी यहाँ पे तीसरा वाला हमारा ए है एंड दैट इज़ अरुणाचल। ठीक, आगे बढ़ते हैं। तो अगर आपसे पूछ लिया आर्टिकल 371 जी में क्या है तो आप बता पाएंगे कि भाई इसमें मिजोरम के बारे में है। आगे बढ़ते हैं। और ये एक अगर ये भी याद ना रहे कि भाई एम ऊपर तो मिजोरम नहीं है सी वाला, तो ऐसे याद रखो जब आप मैप पढ़ते हो तो उसमें क्या पढ़ते हो, अरुणा मामी करके याद करवाया था ना तुम्हें मैंने, नॉर्थ ईस्ट में के जो स्टेट है उनको अरुणा मामी करके याद किया था, अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, यहाँ भी मणिपुर ऊपर है ना मिजोरम से, तो उस तरह से याद करो। Which of the following has the maximum concentration of iron and steel industry? निम्नलिखित में से किसमें लौह एवं इस्पात उद्योगों का सर्वाधिक संकेंद्रण है? दक्कन के पठार में, छोटा नागपुर के पठार में, पश्चिमी घाट में या फिर इंडो गैंगेटिक प्लेन्स में? तो ये आपको देखने को मिलेगा छोटा नागपुर प्लेट्यू। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया इंडिया है, ये पूरा पेनिनसुला प्लेट्यू है। पेनिनसुला प्लेट्यू ना बहुत डिफरेंट पार्ट में डिवाइडेड है, जैसे कि इसका वेस्टर्न घाट है, ईस्टर्न घाट है यहाँ पे, ठीक है। वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट के अलावा यहाँ पे सेंट्रल हाईलैंड है, ये आपकी नर्मदा वैली है, उसके ऊपर सेंट्रल हाईलैंड है, और नीचे आपका दक्कन का ये डेक्कन प्लेट्यू है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एंड दैट इज़ Chota Nagpur plateau. ये है आपका छोटा नागपुर प्लेट्यू। लोकेशन आप समझ गए ना, जैसे ये हमारा इंडिया है, ये जहाँ पे झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, ये जो पार्ट है यहाँ पे, ठीक है, एकदम बंगाल के पास में, इसको हम बोलते हैं छोटा नागपुर प्लेट्यू। अब ये जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है, छोटा छतरी से प्रेरित है, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं रूर स्टेट, रूर प्रदेश के नाम से जानते हैं। रूर स्टेट क्यों बोलते हैं? बिकॉज रूर एक प्रोविंस है जर्मनी में जो मिनरल्स के लिए काफ़ी फेमस है। उसी तरह से हमारा ये रूर स्टेट है कहाँ पे, अ, इंडिया में, जो कि आपका पेनिनसुला प्लेट्यू के, अ, पेनिनसुला प्लेट्यू का पार्ट है, वो इसके लिए काफ़ी फेमस है। छोटा नागपुर प्लेट्यू का कुछ बाकी इसकी ज्योग्राफी के बारे में बात कर लेते हैं। पा-, पहली बात तो ये एक्सटेंड होता है आपका झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, आपका छत्तीसगढ़ हो गया और थोड़ा सा part of West Bengal. River system की थोड़ा ड्रेनेज पैटर्न की यहाँ बात कर लेते हैं। तो ड्रेनेज पैटर्न यहाँ पे जो देखने को मिलता है वो रेडियल ड्रेनेज पैटर्न देखने को मिलता है। जैसे कि अगर हम देखें तो सोन रिवर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, यहाँ पे आपको दामोदर रिवर देखने को मिलेगी, यहाँ पे आपको नॉर्थ कोयल, साउथ कोयल। अच्छा नॉर्थ कोयल ये याद रखना कि जो नॉर्थ कोयल है ना वो सोन की ट्रिब्यूटरी है, और जो साउथ कोयल है वो महानदी की ट्रिब्यूटरी है। देख रहे हो, नॉर्थ कोयल ऊपर जा रही है, सोन क्योंकि ऊपर जा रही है, सोन किसकी किसकी ट्रिब्यूटरी है? सोन है, हम लोग देख चुके हैं गंगा की। कहाँ मिलती है? पटना मिलती है। निकलती कहाँ से? अमरकंटक पठार से निकलती है। और यहाँ से कौन एक रिवर निकलती है जरा बताइए, जो रिफ्ट वैली में भ्रंश घाटी में बहती है विंध्य और सतपुरा के बीच में, और साउथ कोयल महानदी से जाके मिल जाती है, और हमें यहाँ पे देखने को मिलता है बढ़ाकर। ये जरा बताइए कि जो हुंद्रू जलप्रपात है, हुंद्रू वाटरफॉल, वो आपको किस रिवर में देखने को मिलता है? ज़रूरी नहीं कि इन्हीं में से कोई रिवर हो, ठीक है। चलिए एक और रिवर लिख देता हूँ, वो भी आपके इसी में ही है, छोटा नागपुर प्लेटू में, and that is Subarnarekha river. आप तो बता दीजिए, ठीक है। तो ये हमारा ड्रेनेज पैटर्न हो गया। और कुछ? हाँ, वो रिवर आपकी नर्मदा है, मतलब जो, जो अमरकंटक प्लेटू से निकलती है, जो कि आपका सोन रिवर भी वहीं से निकलती है। अब अगर हम बात करें, एक यहाँ पे हिल है राजमहल हिल्स, जो इसका एकदम ईस्टर्न पार्ट बनाते हैं। राजमहल हिल्स जो है ना, राजमहल की पहाड़ियाँ, वो इसका एकदम ईस्टर्न मोस्ट एकदम बाउंड्री बनाती हैं, ईस्टर्न रिज बनाती हैं। और मैंने आपको यही बताया था कि राजमहल हिल्स का ही एक्सटेंशन है क्या हमारी गारो खासी जयंतिया, गारो खासी जयंतिया, ये हमारा इसी हिल्स का ही एक्सटेंशन है, जो कि मेघालयन प्लेटू या फिर शिलोंग प्लेटू या फिर करबी अंगलोंग प्लेट्यू बोलते हैं, करबी अंगलोंग प्लेट्यू बोलते हैं, पठार बोलते हैं। जब थोड़ा और आगे बढ़ जाएंगे तो असम में आपको दो और मिल जाएंगी, जिनको बोलते हैं मिकिर एंड रेगमा। ये कहाँ पे है मिकिर एंड रेगमा? ये है असम में। अब यहाँ पे क्यों बोलते हैं इसको रूट स्टेट? क्योंकि आयरन एंड स्टील वहाँ पे मिनरल बहुत मिलते हैं। कैसे मिनरल मिलते हैं? जैसे यहाँ पे बहुत सारे आपको माइंस फेमस देखने को मिलेंगे, जैसे कि बैलाडिला माइंस, आपकी दल्ली राजहारा माइंस, ये कहाँ पे है? दल्ली राजहारा माइंस, ये आपकी छत्तीसगढ़ में। आयरन ओर के अगर रिजर्व्स की अगर बात करें तो ये एक चीज़ आपको बताना यहाँ पे मैं भूल गई थिंक, चलो कोई नहीं, यहाँ पे लिख देते हैं। जो छोटा नागपुर प्लेटू है, यहाँ पे आपको मोस्टली गोंडवाना टाइप की रॉक्स देखने को मिलेंगी। और ये चीज़ है कि जो गोंडवाना रॉक्स होती है ना, ये वो ये कोल के लिए बहुत फेमस होती हैं, कोल के लिए, ठीक है। बट आपकी एक होती हैं, क्या बोलते हैं उनको, धारवाड़ रॉक्स, ठीक है, धारवाड़ रॉक्स, ये फेमस होती हैं आपकी आयरन ओर के लिए, आयरन ओर रिजर्व्स के लिए। आयरन ओर रिजर्व्स के अगर हम के मामले में बात करें, आयरन ओर के रिजर्व्स के मामले में बात करें तो सबसे टॉप पे स्टेट आता है आपका उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा आपका टॉप में आता है, then Jharkhand, then Chhattisgarh and so on. और क्या होती है हम लोग पहले ही देख चुके हैं, इसका रिफाइनिंग किस तरह से किया जाता है, सारी चीज़ें। इसकी और अगर बात करें, दो प्राइमरी ओर होती हैं, एक तो होती है हेमेटाइट जो होती है आपकी F E two O three, और दूसरी होती है मैग्नेटाइट जो कि होती है F E three O four. इसमें आयरन का जो परसेंटेज है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है मैग्नेटाइट में एज़ कंपेयर टू हेमेटाइट, ठीक है। और एक चीज़, एक आपकी माइन है चिरिया माइन, एक बार पूछा गया था एसएससी में, चिरिया माइन, ये याद रखिएगा झारखंड में है। कहाँ पे? झारखंड में। ये सबसे बड़ी माइंस है आपकी आयरन ओर की। आगे बढ़ते हैं। Which test is done for starch detection? Starch जांच के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? What is a starch? खाना जो प्लांट में होता है वो स्टार्च के रूप में स्टोर होता है। ह्यूमंस में किस रूप में स्टोर होता है? तो ह्यूमंस में ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर होता है, जो फर्दर ग्लूकोज में टूटता है, फर्दर वो रेस्पिरेशन के थ्रू ग्लूकोज से पाइरुवेट, जो कि एक थ्री कार्बन मॉलिक्यूल होता है, और वो फिर पाइरुवेट फर्दर एनर्जी में बनती है। तो स्टार्च ये प्लांट में आपको देखने को मिलता है। किसी में स्टार्च और इसमें आपका शुगर्स वगैरह भी होती हैं, डिफरेंट टाइप की शुगर होती है, मोनोसैक्राइड और पॉलीसैक्राइड्स। तो उसको डिटेक्ट करने के लिए हम आयोडीन टेस्ट का यूज़ करते हैं। आयोडीन को डालते हैं, ठीक है, और अगर ब्लू ब्लैक कन्वर्जन हो जाता है, यानी कि ब्लू ब्लैक कलर हमें मिल जाता है, that mean कि उसमें स्टार्च है। आयोडीन से मुझे याद आता है कि आयोडीन के एक आइसोटोप है, उसको हम ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं। आई वन थर्टी वन है उसका नाम, आई वन थर्टी वन आइसोटोप है, इसको हम यूज़ करते हैं घेंघा गोइटर को ट्रीट करने में। आइसोटोप से मुझे याद आता है कि मैं ये आपको बताया था कि जिनका सेम एटॉमिक नंबर होता है, डिफरेंट एटॉमिक मास होता है, उनको आइसोटोप समस्थानिक बोलते हैं। यूरेन के आइसोटोप को हम यूज़ करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर्स में। कोबाल्ट का आइसोटोप कैंसर के लिए ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होता है। कार्बन कार्बन डेटिंग यानी रॉक के एज को निकालने के यूज़ करते हैं। आयोडीन से आपको याद आना चाहिए कि आयोडीन सोल्यूशन यानी कि two to three percent of iodine solution in iodine solution in water और अल्कोहल, यूजुअली अल्कोहल होता है, कौन सा अल्कोहल? इथाइल अल्कोहल या फिर जिसको हम एथेनॉल भी बोलते हैं, वो अगर हम ले लेते हैं, इसको हम एंटीसेप्टिक के तौर पे यूज़ करते हैं और इसको बोला जाता है very important tincture of iodine. अभी तक मैंने कोई क्वेश्चन नहीं देखा इस पर, लेकिन आगे आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। रीज़न क्या है? डायरेक्टली एनसीईआरटी में लिखा हुआ ये चीज़, टिंचर ऑफ आयोडीन, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। टिंचर ऑफ आयोडीन क्या होता है? Two to three percent of iodine solution in water और अल्कोहल, इसको बोलते हैं टिंचर ऑफ आयोडीन, और इसको एंटीसेप्टिक के तौर पे हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the largest peninsular river in India? निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी है? एक क्वेश्चन और है, which of the following peninsular river in India does not rises from the Western Ghat? इनमें से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से नहीं इसका उद्गम होता है? सी एच एस एल मेंस का इस बार का क्वेश्चन है। आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? तो जो आंसर होगा जो यहाँ पर लिखा हुआ है गोदावरी होगा, और जो मैंने क्वेश्चन पूछा है उसका महानदी होगा। अभी देखते हैं कैसे। गोदावरी की अगर हम बात करें कहाँ से निकलती है? जी टी रोड करके हमने यहाँ रखना है इसको। जी से गोदावरी और टी से त्र्यंबकेश्वर। कहाँ है त्र्यंबकेश्वर? महाराष्ट्र में, पश्चिमी घाट में, वेस्टर्न घाट में। कृष्णा कहाँ से निकलती है? महाबलेश्वर हिल से निकलती है। कहाँ पे है ये महाबलेश्वर? पश्चिमी घाट में है ये, वेस्टर्न घाट में। और कावेरी कहाँ से निकलती है? ब्रह्मगिरी हिल्स में, कर्नाटक में जो कि मिलती हैं, कर्नाटक के ब्रह्मगिरी हिल्स।
डिस्ट्रिक्ट अगर कभी पूछ ले तो कोडागू डिस्ट्रिक्ट है, ये भी वेस्टर्न घाट का पार्ट है। बट महानदी जो निकलती है वो कहाँ से निकलती है? वो सिहावा पहाड़ियों से निकलती है, सिहावा हिल से निकलती है, जो आपका वेस्टर्न घाट का पार्ट नहीं है। ट्रिब्यूटरीज की जरा चर्चा कर लेते हैं। तो कृष्णा की ट्रिब्यूटरीज हमने याद करी थी कि भीम तो मौसी को घाट पे लेके जाके माल रिसीव कर, भीम से भीमा रिवर, तू से तुंगभद्रा, मौसी से मूसी, और घाट से घाट प्रभा, माल से माल प्रभा। गोदावरी से, गोदावरी से हमने याद करी थी वेनगंगा, वेनगंगा, पेनगंगा, मांजरा, ठीक है, मांजरा या फिर मंजीरा, प्राणहिता, सबरी एंड इंद्रावती, इंद्रावती। कावेरी की हमने किस तरह से याद की थी? अगर नाम में लास्ट में नी और ती दिख जाए कावेरी होगा, एक्सेप्शन इंद्रावती, जैसे कि का बी नी, भवानी, अमरावती, हेमवती, नी ती, ठीक है। और भी इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जिसको नी और ती से एंड हो रही हैं, बट इंद्रावती यहाँ पे एक्सेप्शन है, इसको बस याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ें। और हाँ, आप यहाँ पे देख पा रहे होगे तो उसका आंसर जो मैंने क्वेश्चन पूछा था महानदी हो जाएगा। महानदी पे आपका डैम है जो कि इंडिया का लॉन्गेस्ट डैम है, नाम बताएंगे आप कमेंट में। Who among the which among the following is the highest peak of Andaman and Nicobar Islands? निम्नलिखित में से कौन सा अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है? सुपर इजी क्वेश्चन है कि नहीं, कितनी बार कर चुके हैं। आंसर क्या होगा? सैडल पीक, ठीक है। कहाँ पे है, कौन से पार्ट ऑफ उसमें नॉर्थ आपके उसमें अंडमान निकोबार में? तो ये हमारा नॉर्थ अंडमान में है। सारा कुछ हम लोग देख चुके हैं, जल्दी से रिवाइज करें क्या? हाँ, कलसुबाई याद रखना हाईएस्ट पीक है, हाईएस्ट पीक है आपकी महाराष्ट्र की, जो कि वेस्टर्न घाट में लोकेटेड है, बट वेस्टर्न घाट की हाईएस्ट पीक नहीं, वेस्टर्न घाट की हाईएस्ट पीक तो आप जानते हैं अनाईमुडी 2695 मीटर, ठीक। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हम जल्दी से रिवाइज करते हैं। North Andaman, Middle Andaman, South Andaman, Little Andaman, Car Nicobar, आपका लिटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम मैं लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, ये लाइन है ten degree longitude, ten degree longitude को बोलते हैं टेन डिग्री चैनल, जो डिवाइड करता है अंडमान ग्रुप ऑफ आइलैंड को निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड से। यहाँ पे आपका सैडल पीक जो कि है highest peak, second highest peak है आपकी ग्रेट निकोबार में जो कि है माउंट थुइलर, माउंट थुइलर ये कहाँ पे है? ये है आपका आ, ग्रेट निकोबार, ठीक है, ग्रेट निकोबार। ये है कार निकोबार, ये है कार निकोबार, ये है लिटिल निकोबार और ये है Great Nicobar. Third highest peak है ना माउंट कोयोब, वो यहाँ पे आ जाएगी, देख रहे हो, highest, second highest, third highest, ये क्या है? मिडिल अंडमान है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बैरन जो कि एक एक्टिव वोल्केनो है। यहाँ नारकोंडम देखने को मिलेगा। यहाँ सॉरी यहाँ साउथ अंडमान में आपको पोर्ट ब्लेयर जो कैपिटल है यहाँ की वो देखने को मिलेगी। यहाँ पे एक पैसेज है इन दोनों के बीच में, साउथ और लिटिल अंडमान के बीच में, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं डंकन पैसेज, डंकन पैसेज। ट्राइब्स देखने को मिलते हैं अंडमान निकोबार में, जैसे कि ओंगेस, जरावा, सिंथलीज, शॉम्पेन, ट्राइब्स हैं ये यहाँ पे। और अंडमान निकोबार में ट्राई सर्विसेज थिएटर कमांड आपको देखने को मिलेगा। ट्राई सर्विसेज थिएटर कमांड से याद आया कि president is the president is the supreme commander of all the defence forces. In channel से आपको याद आना चाहिए eight degree channel, nine degree channel. Nine degree channel की अगर हम बात करें तो ये डिवाइड करता है किसको? मिनी कॉय को डिवाइड करता है लक्षद्वीप से, और जो एट डिग्री डिवाइड करता है एंटायर ग्रुप ऑफ लक्षद्वीप को या फिर मिनी कॉय को मालदीव से। लक्षद्वीप से याद आना चाहिए दो बीच हैं यहाँ के, जो खुंडी और कदमत, जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला था for clean beach. Answer option number second. Beach से याद आते हैं मेरे कौन? हनी सिंह, <laughs> लेकिन वो हम आगे नहीं बढ़ेंगे यहाँ पे। Twenty one, which of the following assumption is made. अच्छा सॉरी, वो हनी सिंह का नहीं था, वो हमारे महान गायक टोनी कक्कड़ जी का था। अच्छा, which of the following assumption is made to determine the level of aggregate demand for final goods in the economy. अर्थव्यवस्था में अंतिम वस्तुओं की कुल मांग के स्तर को निर्धारित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी धारणा बनाई जाती है? Aggregate demand for final goods in the economy. एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, जल्दी से बताना, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एग्रीगेट डिमांड का फॉर्मूला, ठीक है, C plus I plus G plus X minus M. Question आपके लिए ये है कि इनमें से कौन सा इंपोर्ट को दर्शा रहा है। विच ऑफ द फॉलोइंग, जैसे ये कंजम्पशन को दिखा रहा है, कंजम्पशन जो हाउस होल्ड कंजम्पशन होता है, जो लोग कंजम्पशन कर रहे हैं उसको दिखा रहा है, उसी तरह इनमें से इन्वेस्टमेंट सॉरी इसी तरह इनमें से इंपोर्ट को कौन दर्शा रहा है? आप में से काफ़ी लोग बोलेंगे आई। क्वेश्चन आया था बी सी, हम लोग कर भी चुके हैं, पता नहीं पार्ट वन में किया था, पार्ट टू में किया था। आई से इंपोर्ट को नहीं दर्शाया जा रहा है, दैट इज़ योर इन्वेस्टमेंट. जो हमारे कॉमर्शियल हैं, यानी कि जो कॉरपोरेट्स हैं वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं अपनी मशीनरी वगैरह में, दैट वो आता है इन्वेस्टमेंट में। जी है यहाँ पे, ये जो हम लोग जैसे फॉर इन जनरल जो हाउस होल्ड कंजम्पशन हो रहा है, आई से है इन्वेस्टमेंट जो आपके कॉरपोरेट्स कर रहे हैं, और जी से हो जाएगा आपका गवर्नमेंट स्पेंडिंग, ठीक है, ये हो जाएगी आपकी गवर्नमेंट स्पेंडिंग। ये है आपका नेट एक्सपोर्ट, जहाँ पे ये दिखा रहा है एक्सपोर्ट को और ये दिखा रहा है इंपोर्ट को। तो याद रखना इंपोर्ट को आई नहीं दिखा रहा है, एम दिखा रहा है। ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये होती है aggregate demand of an economy, कि लोग कितना डिमांड कर रहे हैं। और कांस्टेंट फाइनल, ये तो बाकी चलो ठीक है कोई नहीं। Constant final goods price and constant rate of interest over short run are assumed. The aggregate supply is assumed to be perfectly elastic. What does this mean? Aggregate supply is said to be perfect perfectly elastic. अभी इलास्टिक इनइलास्टिक होता क्या वो भी समझ लो। इलास्टिक का मतलब है कि डिमांड में जैसे ही चेंज हुआ वैसे सप्लाई, सप्लाई में जैसे चेंज हुआ वैसे डिमांड में। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप कोई चीज़ डिमांड कर रहे हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल टमाटर की बहुत डिमांड बढ़ गई, सप्लाई बढ़ेगी और बढ़ेगी, क्यों? क्योंकि अगर डिमांड बढ़ रही है तो मतलब उसके भाव बढ़ रहे हैं, यानी कि उसका प्राइस बढ़ रहा है, तो उसका सप्लाई भी ज़्यादा हो गई। हम लोग डिमांड और सप्लाई कर्व में देखे तो अगर आपको याद हो कि डिमांड कर्व कैसा होता है, नेगेटिव स्लोपिंग, सप्लाई कर्व होता है पॉजिटिव स्लोपिंग, ये पढ़ा था हम लोगों ने, और ये इक्विलिब्रियम होता है। तो मैंने आपको ये बताया था कि अगर मान लेते हैं किसी चीज़ का प्राइस बहुत कम हो रहा है, बहुत कम हो रहा है, बहुत कम हो रहा है, तो सप्लाई भी लोग कम कर देंगे क्योंकि दाम ही नहीं मिलेगा जो सप्लाई कर रहे हैं। और जो अगर मान लेते हैं कि बहुत दाम बढ़ रहे हैं तो उसके एवज में क्या होगा कि डिमांड भी, सॉरी डिमांड तो कम होगी, अगर प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड कम होगी लेकिन सप्लाई बढ़ेगी। तो देख रहे हैं प्राइस और सप्लाई का डायरेक्ट रिलेशन है, लेकिन प्राइस और डिमांड का इन्वर्स रिलेशन है। यही तो ये ग्राफ दिखा रहा था, और इसी वजह से परफेक्टली इलास्टिक है। इलास्टिक का मतलब होता है कोई भी चेंज आपने डिमांड में किया जैसा ही थोड़ा सा, वैसा ही चेंज आपको सप्लाई में तुरंत देखने के लिए मिलेगा, भयंकर वाला मतलब चेंज देखने को मिलेगा। तो ये आपके दोनों सही है, option number fourth, both one and two. Question number twenty two, the book title the Immortals of Meluha is written by, तो ये लिखी है हमारी अमीश त्रिपाठी। हम लोग पहले भी देख चुके हैं, जब हम लोग चेतन भगत के मतलब हम लोग बुक्स पे काफ़ी क्वेश्चन देख चुके हैं, तभी हम मैंने आपको बताया था the immortals of Meluha, Amish Tripathi. इनकी और भी बुक्स हैं जैसे कि द सीक्रेट ऑफ नागास, ठीक है, द सीक्रेट ऑफ नागास, और राम शॉन ऑफ, ठीक है, राम शॉन, जो भी यार इसको प्रोनाउंस करते हो, आई होप सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ, इक्ष्वाकु, ठीक है, इक्ष्वाकु, ये इनके बुक्स हैं। चेतन भगत के हम लोग पढ़ चुके हैं, इनकी रिसेंट बुक है फोर हंड्रेड डेज, ठीक है, four hundred days, five point someone, five point someone things not to do at I I T, और three mistakes of my life, three mistakes of my life, ये क्या है, इनके बुक्स हैं। तो आप एक चीज़ देखिए, four hundred five three numbers हैं इनके बुक में देखने को मिले, बाकी तो आपको पता ही है, है ना, जैसे कि half girlfriend, two states, one night at the call centre, ये सारी क्या होती हैं स्टूडेंट्स को पता होती हैं, लेकिन एग्जामिनर नहीं पूछता है, एग्जामिनर ये सवाल ही पूछता है, ठीक है। और एक और one arranged murder, one arranged murder, ठीक है। बाकी तो पहले भी हम लोगों ने लिख रखी है two states, one night at the call centre and बाकी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, Ain Akbari, a document on life of Mughal ruler Akbar does not contain information about. Mughal शासक अकबर के जीवन पर एक दस्तावेज आईने अकबरी में डैश के बारे में जानकारी नहीं है। रेवेन्यूज, एंसेस्टर्स, आर्मी या फिर एडमिनिस्ट्रेशन। आईने अकबरी ये कंपोनेंट है अकबरनामा का, वो अकबरनामा जिसको अबुल फजल ने लिखा था। किसने लिखा था? अबुल फजल ने। इसके तीन वॉल्यूम्स थे। जो इसका फर्स्ट वॉल्यूम था वो बात कर रहा था अकबर के पूर्वजों की, एंसेस्टर्स की। जो दूसरा वॉल्यूम था ये बात कर रहा था किसकी? ये बात कर रहा था अकबर के कार्यकाल रेन की। और जो थर्ड वॉल्यूम था वो बात कर रहा था किसकी? ऐन अकबरी। तो ऐन अकबरी किसका पार्ट है? थर्ड वॉल्यूम का। ऐन अकबरी थर्ड वॉल्यूम का। पूछ रहा कि ऐन अकबरी में क्या नहीं है, किसके बारे में? तो भाई ऐन अकबरी में क्या चीज़ नहीं है? एंसेस्टर के बारे में नहीं, क्योंकि एंसेस्टर के बारे में तो पहले वॉल्यूम में लिखा है। अगर आपको कंफ्यूजन है रेवेन्यू है कि नहीं, ये ऐन अकबरी में रेवेन्यू होगा कि नहीं होगा, ये होगा कि नहीं होगा, सिंपल आप देखो ना, सिंपल देखिए कि एंसेस्टर के बारे में तो पहले वॉल्यूम में दिया हुआ है, तो तुरंत एलिमिनेट कर सकते हैं। अकबर से हमें क्या आना चाहिए, अकबर के रिगार्डिंग हमने पढ़ा था कि इसने फतेहपुर सीकरी डेवलप किया आगरा में, फतेहपुर सीकरी, और बुलंद दरवाज़ा बिल्ड किया। क्यों? विक्ट्री ओवर गुजरात, याद करिए। और कब बिल्ड किया जा रहा है ये बताएंगे आप, सिक्सटीन सेंचुरी में कौन सी डेट थी, बुलंद दरवाज़ा ये बिल्ड किया। अकबर ने याद रखना एक चीज़, मनसबदारी सिस्टम भी इंट्रोड्यूस किया था, मनसबदारी सिस्टम। अब देखिए मैं एक एक करके थोड़ा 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 आपका दायरा बढ़ाता हूँ। जैसे अकबर के हम लोगों ने नाइन जेवल्स देखे, फिर फतेहपुर सीकरी देखा, फिर अब हमने मैंने आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ बता दी मनसबदारी। इस तरह से धीरे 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 अकबर के रिगार्डिंग हम सारी चीज़ें पढ़ लेंगे, ठीक है। एक साथ मैं आपको चीज़ें नहीं बताऊँगा, लेकिन धीरे धीरे आपको वो चीज़ ऐड ऑन करते रहना, ठीक है। तो मनसबदारी सिस्टम है आपका जो अकबर ने इंट्रोड्यूस किया। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे सही आंसर होगा एंसेस्टर्स। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, that is twenty fourth, and that is what is the another name of Bharathapuzha. और हाँ, ये मनसबदारी सिस्टम होता क्या था, तो ये मतलब जो गवर्नमेंट ऑफिशियल को जो रैंकिंग दी जाती थी, ठीक है, रैंकिंग, इसको 1571 में वो किया था। ये मतलब चलो बता देता हूँ, fifteen sixty five, sorry fifteen seventy five A D में, और ये इंट्रोड्यूस किया था 1571 एडी में, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो अनदर नेम ऑफ भारतफूजा, जो कि आपकी लॉन्गेस्ट रिवर है केरला की, लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ केरला। देखिए कहीं कहीं पेरियार भी देखने को मिलेगा आपको लॉन्गेस्ट में, बिकॉज इनकी जो लेंथ है वो ऑलमोस्ट सेम है, तो बहुत ही रेयरली पूछा जाता है। बट ये जो क्वेश्चन पूछा गया था अभी सी एच एस एल मेन्स में क्वेश्चन ही रखा गया था, और क्वेश्चन में लिखा हुआ था, यहाँ पर तुमने शॉर्ट में लिखा है what is the another name of Bharathapuzha, उसमें कोई लिखा हुआ था, ये क्वेश्चन लिखा हुआ था कि the longest river of Kerala Bharathapuzha, उसको किस और नाम से जानते हैं, ठीक है। भरतफूजा को हम जानते हैं और पोन्नानी के नाम से, तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है, पोन्नानी के नाम से इसको हम जानते हैं। और एक चीज़ और, एंड दैट इज़ क्या बताना था, हाँ, जो पेरियार होती है ना, पेरियार रिवर, जो कि ई वी रामास्वामी नायकर, जिनको पेरियार नाम से जाना जाता था, याद रखना ई वी रामास्वामी नायकर से क्या आना चाहिए कि 1925 में इन्होंने टेम्पल एंट्री मूवमेंट और सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट चालू किया था। टेम्पल एंट्री मूवमेंट तो आ, 1924 में स्टार्ट हुआ था, वाइकॉम सत्याग्रह के केलप्पन ने स्टार्ट किया था, के केलप्पन ने स्टार्ट किया था आपका टेम्पल एंट्री मूवमेंट, ठीक है, temple entry movement in 1924। 1925 में हमारा स्टार्ट हुआ था सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट, ठीक है, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट स्टार्ट होता है। पेरियार ये आपकी लाइफ लाइन ऑफ केरला कही जाती है, life line of Kerala. Kerala से बाकी चीज़ें आपको याद आनी चाहिए, जैसे कि आपकी हाईएस्ट लिटरेसी रेट है और यहाँ का जो सेक्स रेशियो वो सबसे अच्छा है। खैर अभी मेन मुद्दे की बात पे आते हैं, दैट इज़ कि पेरियार जो है ना आपकी, चाहे भरतफूजा है चाहे पेरियार, ये आपकी वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स हैं। जो हमारी पेनिनसुलर रिवर्स हैं वो ज़्यादातर ईस्ट में फ्लो होती हैं। रीज़न क्या है, अब यार देखो मुझे याद आ रहा है कि मुझे तुम्हें कुछ और भी बताना थी ये और ये वाले क्वेश्चन में, कहाँ गया वो रिवर वाला, ठीक है कि ये लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, इसको हम दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं। अब मुझे याद आ रही है चीज़, ठीक है, दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि जो गंगा हमारी पूरे इंडिया की या फिर नॉर्थ इंडिया की सबसे लार्जेस्ट रिवर, उसी तरह गोदावरी पेनिनसुलर जो हमारी रिवर्स है उनमें से सबसे बड़ी नदी है। अब पेनिनसुलर रिवर्स में ज़्यादातर नदियाँ जैसे हमारी महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी ईस्ट की साइड फ्लो हो रही हैं। क्यों? बिकॉज जो हमारा पेनिनसुलर प्लेटो है, पठार है, वो झुका हुआ है ईस्ट की साइड में, बट हमारी कुछ रिवर हैं जो वेस्टर्न साइड में फ्लो हो रही हैं, और जो ईस्ट साइड में फ्लो होती हैं वो डेल्टा बनाती हैं फ्लो होके, और जो वेस्ट साइड में होती हैं वो ईस्टरी बनाती हैं, जिसको ज्वारबद्ध उन्मुख हिंदी में बोलते हैं, ज्वारबद्ध उन्मुख। और उनमें से हमारी भरतफूजा है, पेरियार है, जो केरल की दो रिवर्स हैं। पेरियार की अगर बात करें तो ये वेम्बानद लेक में गिरती है। किसमें? वेम्बानद लेक। ये लेक की अगर बात करें ये एक लगून लेक है, ये एक लगून लेक है। लगून लेक कैसे है? जैसे कि अगर मैं ये ड्रॉ करूं तो ये पेरियार रिवर गई, ये लेक में गिर गई। अब पता है इस लेक के बीच में और अरेबियन सी के बीच में थोड़ा सा एक स्ट्रिप ऑफ लैंड रहेगा। पता है कैसे बनता है? जैसे कि होता क्या है, होता यह है कि जैसे कि टाइड्स आती हैं तो पानी यहाँ पे उछल के ज़मीन पे आता है, पानी जैसे आया आया आया, फिर पानी पीछे चला गया, लेकिन कुछ पानी यहीं पे रुक जाता है, तो उससे बैक वाटर्स क्रिएट हो जाते हैं। उन बैक वाटर्स को हम बोलते हैं लगून, और केरल के बैक वाटर्स काफ़ी फेमस हैं, इनको हम बोलते हैं लगून्स। हमारा जो वेम्बानद लेक है ना, ये इंडिया का लॉन्गेस्ट लेक है, सबसे लंबा लेक है, लॉन्गेस्ट लेक है वेम्बानद लेक। और यहाँ पे हमें पता है क्या होती है, यहाँ पे होती है बोट रेस, जिस और वो बोट रेस नेहरू ट्रॉफी के रूप में ऑर्गेनाइज की जाती है। और अब बाकी तो हमने देखा था अभी हाल ही में कि केरल के फेस्टिवल्स की ट्रिक याद की करी थी, कैसे हम लोगों ने याद करी थी केरल के फेस्टिवल को ट्रिक, कि दो लड़के हैं, कौन लड़के हैं दो, पूरन है और वासु, वासु है, पूरन और वासु, ठीक है। They are at pain, they are at pain, वो पेन में क्यों है? Because they lost boat race in Makar Sankranti. तो पूरन से थ्रिसुर पूरम, वासु से विशु जो यहाँ का न्यू ईयर फेस्टिवल, थे से थेयम फेस्टिवल, आर से अरट्टू फेस्टिवल, एट से अट्टुकल पोंगल फेस्टिवल, पेन से पेनकुनी फेस्टिवल, बोट रेस से वल्लम कली बोट रेस, और मकर से जो मकर संक्रांति वाला हमारा मकर विशु, मकर विलाकू करके जो फेस्टिवल था, ये सारे फेस्टिवल्स थे, ठीक है। तो उसमें हमने देखा था कि वेम्बानद लेक में ही होती है हमारी क्या जो बोट रेस है, वो चीज़ याद रखिएगा। और लाइफ लाइन ऑफ केरल से आता है, लाइफ लाइन ऑफ गोवा किसको बोलते हैं? लाइफ लाइन ऑफ गोवा बोलते हैं जुआरी रिवर को। किसको? जुआरी। जिस तरह केरल में दो रिवर्स हैं छोटी छोटी, पेरियार और भरतफूजा। पेरियार से मुझे याद आया पेन्नर, पेन्नर याद रखना, पेन्नर एक ईस्ट की ओर बहने वाली, ईस्ट की ओर बहने वाली इंडिपेंडेंट, यानी किसी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, इंडिपेंडेंट, और आंध्र प्रदेश में, ये ध्यान रखना, इस पर क्वेश्चन आया था इस बार के एग्जाम में जो आपका सीजीएल एग्जाम था, ठीक है, I think twenty six July third shift में ये क्वेश्चन आया था। उसी तरह हमारा गोवा में मंडोवी और जुआरी है। मंडोवी में दूध सागर वाटरफॉल है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। उसी तरह हमारी और हैं जैसे नर्मदा सबसे लार्जेस्ट वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, और सारी वेस्ट फ्लोइंग रिवर ईश्वरी बनाती है और अरेबियन सी में अरब सागर में गिरती हैं। तापी ये रहे, ठीक है, यहाँ पे आपकी साबरमती है, यहाँ पे आपकी माही है, ठीक है, लूनी आपकी रन ऑफ कच्छ में आके ख़त्म हो जाती है लूनी, ये चीज़, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे option number third, Ponnani is the another name of Bharathapuzha.
The last question that is the question of the day for you is Chandigarh International Port has been renamed as, ये आई थिंक करंट का क्वेश्चन है, चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम बदल कर क्या रख दिया गया है? मनमोहन सिंह, शहीद भगत सिंह, गुरु गोविंद सिंह या फिर राजगुरु इंटरनेशनल पोर्ट। आज का सेशन होता है यहाँ पे ख़त्म। आई होप सेशन आपको अच्छा लगा होगा। बाकी ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी PARMAR SSC के टेलीग्राम चैनल पे, और अगर आप वो स्टूडेंट हैं जो नोट्स नहीं बनाते हैं तो नोट्स आपको परमार अकेडमी ऐप पे सब्सक्रिप्शन बेसिस पे मिल जाएंगे, अगर आपको चाहिए कि आपको बने बनाए नोट्स मिल जाएँ तो। बाकी तो इसका जो P D, P D F है वो आपको फ्री में PARMAR SSC Telegram पे बिल्कुल मिल ही जाने वाला है। ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में। रिवाइज करते रहिए और शेयर करोगे कि नहीं करोगे मत करना, ठीक है। तुम लोग शेयर नहीं करोगे लाइक कर देना बस, ठीक है। चलिए थैंक यू सभी को, मिलते हैं अगले वीडियो में।